NETWORK Related concepts में uh, जो टॉपिक है यहाँ पे हमारे पास NETWORK से रिलेटेड कुछ कुछ कंसेप्ट्स बहुत ब्रीफ में दिया हुआ है और इस पर्टिकुलर सेक्शन से ना आपको कोई सब्जेक्टिव बहुत बड़ा क्वेश्चन तो नहीं आएगा, शॉर्ट नोट्स आ सकता है और एमसीक्यूज आ सकता है और कुछ कुछ बहुत छोटे छोटे कंसेप्ट्स है तो ध्यान से समझेगा और it can be very scoring M C Qs ये सब के लिए, ठीक है। तो पहला कंसेप्ट जो हमें यहाँ पढ़ना है ना वो है network interface card. Network interface card देखो क्या है, इसको एन आई सी भी बोलते हैं। N I C is a computer hardware, it is a computer hardware component that connects a computer to a computer network. एक हार्डवेयर है जिसके कारण हमारा कंप्यूटर को हम कंप्यूटर NETWORK से कनेक्ट कर सकते हैं। आपको ये डायग्राम में भी दिख रहा होगा, ठीक है। और अगर मैं बोलूँ तो लैपटॉप में आ, हाँ, जैसे ये मेरा एक लैपटॉप है यहाँ पे, आ, इसमें एक ये पोर्ट है, ये वाला पोर्ट ये है हमारा एन आई सी। एन ये ये इसमें बेसिकली हम NETWORK का कोई वायर इंसर्ट करते हैं तो हमारा सिस्टम को हम बाकी NETWORK में कनेक्ट कर सकते हैं। तो this is N I C. देखो क्या लिखा हुआ है, N I C is a computer hardware. अंदर है ये ये जो ग्रीन पोर्शन है तो चिप हो गया ना, ये अंदर है, that connects a computer to a computer network. और अगर ये ऐसा आपने देखा होगा, ये हम इसको इथरनेट केबल बोलते हैं। This is our ethernet cable. आगे कुछ ऐसा प्लास्टिक uh, इसमें लगा हुआ है, लैन के लिए काम आता है। तो what happens is ये ये मेरा जो एन आई सी है ये वायर इसमें इंसर्ट हो जाता है, ठीक है। सो एन आई सी क्या चीज़ है, वो हार्डवेयर जिसके कारण तुम्हारा कंप्यूटर ना किसी NETWORK को तुम कनेक्ट कर सकते हो। तो ये वायर रहेगा और इसको हम अलग अलग डिवाइसेस से कनेक्ट कर सकते हैं। एक एंड इसका वायर का, इसको इथरनेट केबल बोलते हैं, एक एंड इसका हमारे एन आई सी में जाएगा और दूसरा एंड जो है, हाँ ये दूसरा एंड जो है ये कोई ना कोई डिवाइस में, नेटवर्किंग डिवाइस जो अभी हम पढ़ने वाले उससे कनेक्ट होगा, ठीक है। अब बात ये आती है कि सर ये जो एन आई सी है, ये वाला जो एन आई सी है ना, this is for wired ethernet cable, तो इसको हम एन आई सी बोलते हैं। और अगर जैसे आज आपके डिवाइस में वाईफाई ये सब भी होता है ना, तो वो भी एन आई सी है बेसिकली, वो वायरलेस एन आई सी है। कहने का मतलब ये है कि वो हार्डवेयर जो आपके कंप्यूटर को दूसरे NETWORK से कनेक्ट करता है, तो that is N I C. तो it can, ये वाला अगर एन आई सी है तो इसको हम वायर्ड बोलते हैं, लैन का वायर कनेक्ट हो रहा है। वाईफाई से अगर आप किसी के NETWORK में कनेक्ट हो तो वो वायरलेस एन आई सी भी हो सकता है। तो क्या सर आपके फ़ोन में भी एन आई सी है क्या? वाईफाई हम कनेक्ट कर सकते हैं ना, तो बिल्कुल है, वायरलेस एन आई सी है। बात समझ में आती है, ठीक है। So N I C is essentially a computer circuit card that makes it possible for your computer to connect to a network. तो ये कंप्यूटर हार्डवेयर है, इसको हम चाहे सर्किट कार्ड भी बोल दो। कुछ ऐसा दिखता है, ये पोर्शन जनरली सिस्टम के अंदर रहता है तो आपको दिखता नहीं है, और हमें यहाँ पे ये पोर्ट पे अपना इथरनेट केबल को इंसर्ट करना पड़ता है।
Ethernet cable क्या चीज़ के लिए काम आता है? लैन के लिए। क्लियर है? चलो डन, ओके। नेक्स्ट है मॉडेम। कई बार आपने नाम सुना होगा मॉडेम, ठीक है। तो पहले ये ध्यान रखो, मैं बहुत फटाफट ये सारे कंसेप्ट्स आपको बताता हूँ क्योंकि मैंने आपको बोल दिया ना, यहाँ से सब्जेक्टिव क्वेश्चन आने का बहुत कम चांस है, शॉर्ट नोट दो नंबर का आ सकता है या एमसीक्यूज में आएंगे। तो try and understand the concepts, concept clear होंगे तो आप आराम से आंसर लिख पाओगे, ठीक है। What is modem? देखो मॉडेम वर्ड ना इंटरनेट के लिए होएगा, ठीक है, ये बात समझ लेना। आपको ये समझना है कि हमारे जो इंटरनेट कनेक्शन होता है ना वो टेलीफोन लाइन से आता है, ठीक है। और टेलीफोन लाइन जो है ना वो एनालॉग सिग्नल है। एनालॉग सिग्नल का मतलब वो वेव्स के फॉर्म में हमारा वो सिग्नल ट्रैवल करता है, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं एनालॉग सिग्नल। लेकिन हमारा जो कंप्यूटर होता है वो एनालॉग नहीं समझता, वो जीरोज वंस ये सब समझता है, डिजिटल। इसको हम लोग बोलते हैं डिजिटल, ठीक है। तो मान लो आपका ये कंप्यूटर यहाँ पे है और यहाँ इंटरनेट आपके पास आ रहा है, इंटरनेट लिया हुआ आपने, तो we need to have a modem, क्योंकि ये टेलीफोन लाइन से जो इंटरनेट आएगा ये एनालॉगस एनालॉग रहेगा सिग्नल। तो मॉडेम क्या करता है, मॉडेम इस एनालॉग को किस में कन्वर्ट कर देता है, डिजिटल में, जीरोज और वंस, ताकि हमारा ये कंप्यूटर उसको समझ पाए। सिमिलरली सिमिलरली जब कंप्यूटर के यहाँ से भी पैकेट्स जाएंगे, डेटा ट्रैवल करेगा, तो कंप्यूटर से मॉडेम तक डिजिटल में जाएगा, और क्योंकि फिर उसको आगे ट्रैवल करना है, modem is going to convert it again into analog. तो मॉडेम का मतलब क्या, मॉडेम में ना शॉर्ट फॉर्म आप बोल सकते हो मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन का, ठीक है। तो बस यही काम है। देखो यहाँ एक डायग्राम में यहीं समझ लो, ये हमारा कंप्यूटर है और ये मॉडेम, तो ये जीरोज और वन समझता, तो यहाँ से यहाँ कनेक्शन हो गया डिजिटल, यहाँ लिखा हुआ है ना डिजिटल। फिर मान लो ये इंटरनेट पे ट्रैवल कर रहा है, तो वायर के थ्रू टेलीफोन लाइंस पे ट्रैवल कर रहा है, तो एनालॉग सिग्नल हो गया, ये ये रहा analogue in the form of waves. मान लो आप किसी और के कंप्यूटर को कनेक्टेड हो, मान लो this is Facebook का सर्वर, तो Facebook का सर्वर में भी क्या होगा, Facebook का खुद का मॉडेम होगा, वो वापस से एनालॉग को किस में कन्वर्ट कर रहा है, डिजिटल में। यहाँ क्या हो रहा था, डिजिटल से एनालॉग में। So this is the work of modem. तो पॉइंट पढ़ लेते हैं हम फटाफट से। Modem is a device that converts a digital computer signal. ये डिजिटल को किस में कन्वर्ट कर रहा है, into analog telephone signal. That means it is modulating. ये डिजिटल को एनालॉग में जब करता है तो इसको हम बोलते हैं मॉड्यूलेट करना। And converts an analog telephone signal into a D, तो एनालॉग को ये कन्वर्ट कर रहा है डिजिटल में, तो इसको हम लोग बोलते हैं डी मॉड्यूलेट। और आप देखो ये दो वर्ड का ही कॉन्ट्रैक्शन है, एम ओ और यहाँ से क्या हो गया डी ई एम, तो मॉडेम इसी को हम कहते हैं, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ भी है the word modem is contraction of modulate and demodulate, ठीक है। Modems are required to send data computer with ordinary telephone lines because computer data is in digital form, अभी बता ही दिया, and telephone wires are analog, ठीक है, ओके। तो जनरली एनालॉग मैंने कहा ना वेव से होता है, डिजिटल को हम इस तरीके से दिखाते हैं, ठीक है। आपको याद है वो आपने कई बार ऐड देखा होगा सोनी का, सोनी लैपटॉप्स बनाता था, Sony Vaio, Kareena Kapoor was the brand ambassador. अब तो बंद कर दिया सोनी ने लैपटॉप्स बनाना। तो अगर आपको ध्यान होगा उसका कुछ लोगो वायो का ऐसा था, याद है, कुछ ऐसा बनाते थे वो। तो ये क्या था पता है, ये एनालॉग है, this is analogue, and ये जो पोर्शन है ये है डिजिटल। That meant, इसका मतलब ये था कि उन लोग एनालॉग सिग्नल से, मतलब पुराने ज़माने से कहाँ जा रहे हैं, मॉडर्नाइज हो रहे हैं, डिजिटल के वक्त जा रहे हैं। तो this is what the उनका लोगो मेंट, ठीक है। खैर ये सब काम का नहीं है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन टाइम पास के लिए, ठीक है। ऑलराइट, समझ में आ गया। तो मॉडेम का काम क्या है, क्लियर है ना। इंटरनेट सर टेलीफोन लाइन से आते हैं, तो टेलीफोन लाइंस में क्या होता है, एनालॉग सिग्नल होता है, हमारा कंप्यूटर समझता है डिजिटल। तो आ, हम ऐसा बोल सकते हैं डिजिटल से एनालॉग करना और एनालॉग से डिजिटल करना, ये काम किसका है, मॉडेम का। क्लियर है। चलो अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट जो डिवाइस है वो है HUB. अब थोड़ा टॉपिक को बहुत ध्यान से समझना, मैं तीन तीन तरह का, का आपको अभी डिवाइसेस के बारे में हम डिस्कस करेंगे, HUB, SWITCH और मेरा तीसरा जो कंपोनेंट मुझे डिस्कस करना that is router. बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। देखो कुछ आपको ये डायग्राम ऐसा दिख रहा है ना यहाँ पे, ठीक है। ये एज्यूम करते हैं हम for the time being this is our hub, this is our hub. So what is going to happen, try and understand. Hub क्या करता है, अब मुझे पांच कंप्यूटर्स को कनेक्ट करना है, मुझे पांच कंप्यूटर्स को NETWORK में लेके आना है, try and understand. So what I am going to do, मान लो C one, C two, C three, C four और हमारा C five. So what I am going to do, ये डिवाइस HUB है अभी, ये डिवाइस क्या है, HUB. ये क्या करता है, ये कंप्यूटर को हम कनेक्ट करेंगे सी वन, ये पोर्ट्स में C two, C three, C four और सी फाइव। कैसे कनेक्ट करेंगे, ये वायर दिखाया था ना। Now this wire, ये एक एक तरफ ये जो वायर है R J forty five cable बोलते हैं, इथरनेट केबल, ये कहाँ इंसर्ट हो जाएगा, ये एक एंड तो इंसर्ट हो जाएगा इस, ये जो आपको यहाँ पे पोर्ट्स दिख रहे हैं, एक एंड वहाँ इंसर्ट हो जाएगा और दूसरा एंड कहाँ इंसर्ट होगा सर, लैपटॉप में, डिवाइस में, ठीक है। इससे क्या होगा, ये पांचों कंप्यूटर्स आपस में NETWORK में आ जाएंगे। क्या में आ जाएंगे सर, NETWORK में। और कौन सा NETWORK रहेगा ये, लोकल एरिया NETWORK, ठीक है। तो अगर मैं बहुत ही सिंपल टर्म्स में बात करूँ, लैन है, सॉरी HUB क्या चीज़ है, HUB एक डिवाइस है, HUB एक हार्डवेयर है, HUB एक कम्युनिकेशन प्रोसेसर है जो क्या करता है, आपके आपके सिस्टम्स, आपका बहुत सारा कंप्यूटर डिवाइसेस, ये सबको कनेक्ट करके लैन में ले आते हैं, ठीक है। बट अब हमें उससे तरीका पढ़ना है कि काम कैसे करता है। Now what happens in hub is, let's say मैं छः आठ कंप्यूटर ही कनेक्ट कर देता हूँ, सी सिक्स है, we have C seven, we have C eight, ठीक है।
Now what happens here is, try and understand, C one, let's say जो सी वन है ना, हाँ, ये जो C one computer wants to communicate to C five, ये सी फाइव को कोई डेटा भेजना चाहता है। HUB में क्या होगा, सी वन जब सी फाइव को डेटा भेजेगा ना, तो बेसिकली वो डेटा वो डेटा मैं ग्रीन कलर से मार्क करता हूँ, यहाँ भेजा, यहाँ गया, यहाँ गया, डिवाइस में गया, वो डेटा बेसिकली सबके पास चला जाएगा। सी टू के पास, C three, C four, C five के पास, C six, C seven, C C सबके पास जाएगा। और फिर सी टू के पास भी वो डेटा आया तो सी टू देखेगा अरे ये डेटा मेरे लिए नहीं था, तो ये इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। सी थ्री देखेगा मेरे लिए नहीं था तो एक्सेप्ट नहीं करेगा, लेकिन सी थ्री के पास डेटा जाएगा। जैसे ही वो डेटा सी फाइव के पास पहुंचा, सी फाइव बोलेगा हाँ मेरा था, बस। तो basically what is happening, try and understand, सारे सिस्टम्स आपस में कनेक्टेड है, लैन में तो आ गए, but what hub does is, hub ना एक मैसेज, एक डेटा को सबको ब्रॉडकास्ट कर देता है। वर्ड क्या है ध्यान रखना, सबको ब्रॉडकास्ट कर देता है। सर ये ब्रॉडकास्ट वर्ड कहाँ पढ़ा आपने, कहीं सुना है ये वर्ड ब्रॉडकास्ट? व्हाट्सएप ये सब में नहीं देखा क्या? जब आपको एक मैसेज को बहुत लोगों को भेजना होता है तो आप क्या करते हो, ब्रॉडकास्ट करते हो ना। तो HUB क्या करता है, ब्रॉडकास्ट कर देता है। HUB ना थोड़ा सा बुद्धू टाइप का डिवाइस है, HUB को पता नहीं रहता कि सी फाइव कहाँ लोकेटेड है। मेरे एग्जांपल में सी वन ने सी फाइव को मैसेज भेजना था ना, डेटा भेजना था, तो HUB को पता नहीं रहता कि सी फाइव कहाँ लोकेटेड है। तो HUB क्या करता है, HUB सबको भेज देता है और सोचता है सी फाइव रिसीव तो कर ही लेगा। ये बात समझ में आती है, ठीक है। तो इससे थोड़ा सा नुकसान हमें क्या, now try and understand that, हमें क्या नुकसान हो रहा है इससे। अगर HUB सभी को वो मैसेज भेज रहा है तो हमें क्या नुकसान हो रहा है, try and understand. Unnecessarily unnecessarily आपका पूरे आ, मैं बोल सकता हूं NETWORK में अननेसेसरीली ट्रैफिक बढ़ जाएगा। ट्रैफिक मतलब समझते हो, अननेसेसरली डेटा इधर उधर जाते रहेंगे, कोई मतलब ही नहीं है। सी वन को सी फाइव को डेटा भेजना था, लेकिन डेटा कहाँ भी जा रहा है, सी टू में भी जा रहा है, थ्री में भी, फोर में भी, सिक्स सेवन एट सब में जा रहा है, ब्रॉडकास्ट हो रहा है। तो अननेसेसरी ट्रैफिक बढ़ेगा, उससे ओवरऑल NETWORK क्या होगा, स्लो हो जाएगा। क्योंकि एक वर्ड मैं आपको भी बताऊंगा, आपका बैंडविड्थ, नाम सुना है ये बैंडविड्थ अननेसेसरीली कंज्यूम होगा, तो ओवरऑल आपका सारा काम थोड़ा सा क्या हो जाएगा, स्लो। मैं बताता हूं अभी बैंडविड्थ का मतलब क्या है, बट आप लॉजिकली सोचो, अनवांटेड ट्रैफिक, तो अनवांटेड ट्रैफिक के कारण ओवरऑल सारा हमारा बातचीत करना क्या हो जाएगा, स्लो। ठीक है। HUB क्यों सर ब्रॉडकास्ट करता है, क्योंकि HUB ना स्मार्ट डिवाइस नहीं है, HUB को पता ही नहीं रहता सी वन कौन सा है, सी फाइव कौन सा है, HUB आइडेंटिफाई नहीं कर सकता। तो एक जन कोई मैसेज किसी को भेजना होता है तो it broadcast to everyone, सबको भेज देता है। ठीक है। क्योंकि ये थोड़ा बुद्धू टाइप का है ना HUB, तो आज के दिन हम इसको यूज नहीं करते। This is now more of a legacy processor. Legacy मतलब old, it has become obsolete. इसके जगह हम कुछ एडवांस आजकल प्रोसेसर्स यूज़ करते हैं, हार्डवेयर यूज़ करते हैं, वो क्या है अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है। तो ये तो था HUB का कंसेप्ट।
अभी हम लोग और दूसरा कंसेप्ट पढ़ेंगे तो आपको क्लियर होगा, ठीक है। Now bandwidth क्या होता है पहले आप ये समझ लो। आ, आपके इसमें कोर्स में भी है बैंडविड्थ क्या है, मैं आपको समझा देता हूँ। अपन HUB पढ़ रहे, अच्छा एक बार पहले HUB का ये यहाँ पे पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। तो hub is a port switching communication processor, communication processor है, एक हार्डवेयर है, ये ध्यान रख लेना। This allows for sharing of the network resources. ये लैन में काम करता है सिर्फ और सिर्फ। आप वर्क स्टेशन कंप्यूटर कनेक्ट कर सकते हो, प्रिंटर एक्सेट्रा कनेक्ट कर सकते हो। बट मेन इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये ध्यान रखना कि when a hub receives a packet of data from a connected device, hub को सी वन ने डेटा भेजा तो it broadcast the data, word क्या है, keyword, it will broadcast the data packet, it will broadcast the data to all other connected devices, to all other connected devices regardless of which one ends up being the final destination. तो ये मेन लाइन है, this is how a hub functions. तो इस एग्जांपल में मैंने आपको क्या बोला था कि सी वन ने डेटा भेजा, भेजना चाह रहा था वो सी फाइव को, लेकिन क्योंकि HUB नहीं पहचानता कि सी फाइव का है सी सिक्स का, it is going to broadcast the message, it is going to broadcast the data packet to all the other devices connected to the hub. So इससे सर क्या होगा, हम मैंने कहा ना इससे ट्रैफिक अननेसेसरीली आपका क्या होगा, बढ़ेगा, जिससे ओवरऑल आपके सारे ऑपरेशंस क्या हो जाएंगे, स्लो। बात समझ में आती है? चलो ठीक है, ओके। एक बार आप फटाफट से हम SWITCH पढ़ लेते हैं तो आपको और कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा क्या चीज़ है, ठीक है ठीक है। अब मैं इसी के कॉन्ट्रास्ट में सेम दिखने में ऑलमोस्ट SWITCH भी ऐसा ही रहेगा। देखो डिवाइस में दिखने में उतना फ़र्क नहीं है, HUB और SWITCH आपस में नाम अलग है because functionality थोड़ा अलग हो जाएगा, ठीक है। अब HUB के केस में ब्रॉडकास्ट हो रहा था, SWITCH के केस में देखो क्या होगा, SWITCH थोड़ा स्मार्ट है। SWITCH इसी एग्जाम्पल को हम लेते हैं, अगर हमने मान लो मैं एक SWITCH बना देता हूँ यहाँ पे, ऐसा ही कुछ बना देता हूँ पाँच, और मेरे यहाँ C one, C two, C three, C four और सी फाइव कनेक्टेड है, ठीक है। Now what is going to happen here is if C one wants to send a message to C five, तो सी वन मैसेज भेजा, वो SWITCH के पास गया। Now switch is intelligent, switch knows कि सी फाइव कहाँ पे है। So rather than broadcasting the message to everyone, C switch is only going to send the message to the intended recipient. बात मेरी समझ में आई? In contrast to hub, what is happening here is, hub में अगर ये केस होता तो सी वन का मैसेज सबको चल जाता और उससे ट्रैफिक बढ़ता और स्लो हो जाता। But switch is smart, switch knows where C five is located and accordingly जो सी वन का मैसेज है वो सिर्फ और सिर्फ किसको डिलीवर हो रहा है, सी फाइव को। तो सर यहाँ ट्रैफिक बहुत कम रहेगा, कंजेशन बहुत कम रहेगा, स्पीड आपका बढ़ेगा और हम बोल सकते हैं हमारे NETWORK का बैंडविड्थ, अभी मैं समझाता हूँ बैंडविड्थ क्या है, इसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा।
लॉजिक समझ में आ गया, ठीक है, ओके। ये भी ध्यान रखना कि ये लैन के लिए काम आता है, लोकली लोकल एरिया NETWORK के लिए। जैसे हमें पाँच छः कंप्यूटर अपने ऑफिस में कनेक्ट करने हैं, अपने घर पे एक NETWORK बनाना है, पाँच छः कंप्यूटर्स का, आपको दोस्त लोग के साथ गेम खेलना है तो आपने एक NETWORK बना लिया। तो ये छोटे लैन के लिए, हम लैन के लिए बेसिकली HUB और SWITCH काम में आता है। तो दोनों, ये मैंने क्या बोला, hub is now a legacy device, मतलब ये थोड़ा सा ऑब्सोलीट हो गया और आज के दिन सब लोग किसको प्रेफर करते हैं, SWITCH को। पहले SWITCH थोड़ा कॉस्टली हुआ करता था तो HUB लोग फिर भी ले लेते थे, बट अब तो डिवाइस का रेट्स ऑलमोस्ट इतना कम हो गया, everyone these days prefers switch over hub, ठीक है, ओके। अब एक बार SWITCH में हम पढ़ लेते हैं क्या, देखो, a network switch also connects computer to each other like a hub, hub की तरह काम करता है, but where the switch differs from a hub is in the way it handles the packets of data. When a switch receives a packet of data, हमारे एग्जाम्पल में सी वन से रिसीव किया, it determines what computer or device the packet is intended for and sends it only to that computer. हमारे एग्जाम्पल में क्या था, C five, C one से डेटा मिला, C one से डेटा मिला और सबको भेजने के जगह वो सिर्फ किसको भेजा जाएगा, C five को, ठीक है। सो it, देखो keyword, it does not broadcast, ऊपर क्या लिखा हुआ था, ब्रॉडकास्ट करता है, और ये क्या है, it does not broadcast. This is the major difference between a hub and switch. It does not broadcast the packet to all computers as a hub does, which means bandwidth is not shared, bandwidth is not shared and आपका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रहा है, that means network is more efficient. यहाँ अननेसेसरी ट्रैफिक बढ़ रहा था, फालतू में डेटा इधर उधर सब जगह जा रहे थे, तो आपका बैंडविड्थ, अभी बताता हूँ बैंडविड्थ क्या है, मैंने इतनी बारी बोल दिया, आपका बैंडविड्थ वहाँ पे ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा था, यहाँ आपका बैंडविड्थ का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रहा है, that means your network is more efficient. Hence for this reason alone switches are these days more preferred over hub, ठीक है। चलो कुछ लॉजिक समझ में आया आपको, ठीक है। अब ये बार बार जो वर्ड है ना बैंडविड्थ, वो आपको मैं समझाता हूँ। देखो आप दो तीन पेज पीछे शफल भी करो आगे, हाँ आपका नेक्स्ट पेजेस में I think bandwidth बोल के एक छोटा सा टॉपिक होगा भी, शॉर्ट नोट ऑब्जेक्टिव के लिए आ सकता है। देखो ये रहा बैंडविड्थ, ठीक है, है क्या, हम लोग फटाफट से देख लेते हैं। Bandwidth, it refers to the amount of data which can be sent across the network in a given time. एक टाइम पे कितना डेटा जा सकता है वो बैंडविड्थ है। अब मैं आपको बहुत लेमैन के टर्म्स में समझाता हूँ what bandwidth means, ठीक है। सपोज हम हम बोलते घर पे आपके इंटरनेट कनेक्शन होगा या आपने सुना होगा कुछ one M B P S, two M B P S, twenty M B P S, ये सब स्पीड बोला जाता है ब्रॉडबैंड में, इंटरनेट में, ठीक है। और ट्वेंटी एम बी पी एस का आपका अगर कनेक्शन है तो उसमें स्पीड भी ज़्यादा और आपका उसका पर मंथ का चार्जेस भी थोड़ा हो सकता है ज़्यादा लगता हो, ठीक है। So what happens is try and understand, internet पे जो भी डेटा ट्रैवल करता है ना वो पैकेट्स के फॉर्म में करता है, पैकेट, ठीक है। मान लो आप Facebook कर रहे हो, ये Facebook का सर्वर है, this is the server of Facebook, ठीक है, और ये आपका छोटा सा यहाँ लैपटॉप है, आप इससे कनेक्टेड हो Facebook के सर्वर से, ठीक है।
Facebook का सर्वर अब आपको डेटा भेज रहा है, आप भी डेटा भेजते हो, यूजर आईडी पासवर्ड ये सब, और वो आपको डेटा भेज रहा है, तो data will travel in the form of packets, ठीक है, ओके। एक बात ध्यान रखना, ये जो पैकेट्स ट्रैवल करते हैं ना पूरा दुनिया में, ये ट्रैवल जो करते हैं डेटा पैकेट्स, उनका स्पीड सेम होता है, उनका स्पीड ज़्यादा या कम नहीं होता। तो सर आपके पास इंटरनेट कभी कभी फास्ट होता है, कभी स्लो, वो क्यों होता है? It is because of the bandwidth. Try and understand what I am trying to say. मान लो अब आपने इंटरनेट कनेक्शन लिया है घर पे, उसका स्पीड है one M B P S का, one M B P S, ठीक है। तो one M B P S का जो स्पीड होगा ना, उसका वायर ये है, ठीक है। ट्राई एंड अंडरस्टैंड, मैं सिर्फ समझा रहा हूँ, ये वायर वायर आपको इतना समझना नहीं है। उसका वायर का जो विड्थ है ना वो कम होगा। तो what is going to happen, यहाँ पे मान लो वन टू थ्री फोर, सिर्फ फाइव डेटा पैकेट्स एक बार में आ पाएंगे। Facebook से कितना डेटा पैकेट्स आ रहा है? पांच, सिर्फ एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, ठीक है। लेकिन अगर यही आपका connection twenty M B P S का है तो इसका बैंडविड्थ बहुत बड़ा होगा, ठीक है, और एक बार में बहुत सारे डेटा पैकेट्स आ पाएंगे। एक बार में बहुत सारा डेटा पैकेट जब आएगा इसमें आ पाएंगे, तो जब एक बार में बहुत ज़्यादा डेटा आपके पास आ सकता है तो हमें क्या लगता है, हमारा इंटरनेट का स्पीड ज़्यादा है, but ultimately it is twenty M B P S का जो आप पे कर रहे हो ना, it is for the bandwidth. Bandwidth मतलब पाइप का साइज, वायर का साइज बड़ा, तो उसमें बहुत ज़्यादा डेटा आ पाएगा। तो यही कंसेप्ट है बैंडविड्थ का। तो एक बार डेफिनेशन फिर पढ़ो, it refers to the amount of data. यहाँ पे अमाउंट ऑफ डेटा ज़्यादा है या यहाँ पे ज़्यादा है? सर ऑब्वियसली ट्वेंटी वाले में ज़्यादा है, यहाँ अमाउंट ऑफ डेटा ज़्यादा है, which can be sent across a network in a given time. एक टाइम पे कितना डेटा जा सकता है? तो एक टाइम पे सर मान लो, just hypothetically I am stating, यहाँ पांच पैकेट्स आ रहे हैं तो मान लो यहाँ बीस पैकेट्स आ रहे हैं। लॉजिक आपको समझ में आया? यहाँ पे फिफ्टी पैकेट्स आ रहे हैं, बात मेरी समझ में आई? तो this is bandwidth, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे हाँ, मैंने आपको HUB में बोला, देखो HUB, वापस हम लोग ऊपर के टॉपिक में आ जाते हैं। हाँ, मैंने आपको बोला HUB में ट्रैफिक अननेसेसरी बढ़ेगा तो बैंडविड्थ आपका फालतू में यूटिलाइज होगा ना। फालतू में क्यों? मतलब वो डेटा काम का नहीं है फिर भी आपके वायर से ट्रैवल करेगा, और वायर से ट्रैवल करेगा तो ट्रैफिक फालतू में बढ़ेगा। तो अब जो लेजिटिमेट डेटा उसके लिए क्या हो जाएगा, कनेक्शन स्लो हो जाएगा, ठीक है। लेकिन SWITCH में क्या होता है, सिर्फ सी वन से सी फाइव में इंटेंडेड रेसिपिएंट को ही जा रहा है, तो फालतू पे डेटा ट्रैवल नहीं कर रहा आपके वायर्स में। सो now आपका बैंडविड्थ बेकार में वेस्ट नहीं हो रहा और आपका NETWORK क्या हो जाएगा, ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगा। बात समझ में आई, क्लियर है? ठीक है। एक बात फिर आपको मैं बता दूं, HUB और SWITCH दोनों किसको कनेक्ट करने, क्या किस NETWORK को फॉर्म करने के लिए काम आते हैं सर? लैन के लिए।
ठीक है, चलो मूविंग फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं। जो हमें नेक्स्ट कंपोनेंट पढ़ना है ना वो है ROUTER, ठीक है, और बहुत ध्यान से समझना। अच्छा, आपने कई बार ऐसा ये डिवाइस देखा होगा आपके घर पे या इंटरनेट जहाँ पे भी होता है, कहीं पे भी ऐसा ये डिवाइस देखा होगा, दो एंटीना निकला हुआ देखा है ना? नहीं ऐसा डिवाइस, यही जो, हाँ, ऐसा एंटीना निकला हुआ ऐसा डिवाइस आपने देखा है ना, ये ROUTER, ठीक है। Now what what happens is, मैं आपसे ये पूछता हूँ कि घर में मान लो आपके इंटरनेट है और ये कहीं लगा हुआ रहता है, ठीक है, आप लोग इसको ज़्यादातर लोग ROUTER बोलते हो, पर मैं पूछता हूँ ये मॉडेम है या ROUTER है? क्योंकि मैंने आपको क्या पढ़ाया, क्या आपको इंटरनेट के लिए मॉडेम तो चाहिए या नहीं चाहिए? मॉडेम तो आपको हंड्रेड परसेंट चाहिए होगा, क्योंकि क्या होने वाला है, आपका इंटरनेट जनरली टेलीफोन लाइन से आता है, और टेलीफोन लाइंस मैंने आपको समझाया कि टेलीफोन लाइंस तो एनालॉग सिग्नल्स यूज़ करते हैं, बट हमारा कंप्यूटर्स क्या समझता है, जीरोज़ और वंस। तो ये जो डिवाइस सिर्फ लगाने से काम नहीं होगा, आपने मॉडेम लगा रखा है, वो कहाँ है मैं भी आपको बताता हूँ। आप इसको ROUTER इसलिए बोलते हो क्योंकि इसका कुछ और भी फीचर है, बट आज के दिन मैं बताता हूँ आपको। ये जो डिवाइस है ना, this is kind of all in one device. इसके अंदर इनबिल्ट मॉडेम भी है और ये ROUTER भी है। तो ROUTER का क्या फीचर होता है अभी मैं आपको समझाता हूँ, फिर आपको और क्लियर होगा कि ये मॉडेम भी है, ये ROUTER भी है, ठीक है, ओके। अच्छा, what is router? देखो, HUB और SWITCH जो हमने पढ़ा ना, वो भी नेटवर्किंग डिवाइसेस है, वो लैन को कनेक्ट करते हैं। लेकिन अगर आपको आपका NETWORK को किसी और NETWORK से कनेक्ट करना है, a network of different protocol, तो आपको ROUTER यूज़ करना होगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए। मान लीजिए मेरे ऑफिस में तीन कंप्यूटर है, सी वन, सी टू और सी थ्री। मुझे इसको कनेक्ट करना आपस में, तो मैं कौन सा डिवाइस यूज़ करूँगा? Let's say I have connected this to a switch. किससे कनेक्ट किया सर? SWITCH से। मैं यहाँ SWITCH लिख देता हूँ, ठीक है। ये तीन कंप्यूटर लैन में आ गए हैं, तीनों NETWORK में, SWITCH में हमने कनेक्ट कर दिया। बट अब सी वन को Facebook करना है, Facebook करने के लिए उसको कहाँ से, वो कहाँ है? इंटरनेट पे। Facebook करने के लिए आपको इंटरनेट को एक्सेस करना पड़ेगा ना, ये Facebook का सर्वर है। मेरी बात बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और ये जो NETWORK था C one, C two, C three का, ये तो कौन सा NETWORK है? इसको हम बोलते हैं इंट्रानेट। इंट्रानेट मतलब network with in the organisation. और मैं आपको ये भी बता दूं, इंट्रानेट क्या सर प्राइवेट NETWORK है मेरे ऑर्गेनाइजेशन का ना, तो this is private network. और सर ये जो मैंने डायग्राम बनाया, क्या इंटरनेट पब्लिक NETWORK है? हाँ जी sir, internet is public. Now try and understand, जब सी वन को Facebook करना होगा तो सी वन जो SWITCH पे डेटा जाएगा, और ये SWITCH तो भैया SWITCH तो ज़्यादा से ज़्यादा डेटा किसको भेज सकता है? सी वन, सी टू और सी थ्री को। तो इस SWITCH से एक हमारा ROUTER भी कनेक्टेड होगा।
प्लीज समझना, SWITCH से ROUTER कनेक्टेड होगा और ROUTER का काम क्या है, हमारा इस NETWORK को समझना, हमारे प्राइवेट NETWORK को, हमारा इंट्रानेट को किससे कनेक्ट कर देना, इंटरनेट से। Again I am trying to tell you the difference. Switch और HUB सिर्फ हमारे लोकल एरिया NETWORK को फॉर्म करता है, हमारे सिस्टम्स को लोकली कनेक्ट करता है। बट हमारा सिस्टम को अगर किसी और NETWORK, दो NETWORK को आपस में बात करना है ना, तो वो क्या यूज़ करेगा, ROUTER. ठीक है, तो सर फिर मॉडेम क्या था? मॉडेम तो सिर्फ सिग्नल को कन्वर्ट करता है एनालॉग से डिजिटल में और डिजिटल से एनालॉग में। ROUTER क्या करेगा, आप अब मेरी बात ध्यान से समझना। मान लो ये सी वन था, इसका रिक्वेस्ट गया ROUTER को, ROUTER अच्छा रूट किया, इंटरनेट पे गया और Facebook के सर्वर से कनेक्ट किया। अब Facebook का सर्वर वापस डेटा भेजेगा तो ये ROUTER रिसीव करेगा और उस डेटा को सिर्फ और सिर्फ किसको फॉरवर्ड कर देगा, सी वन को। आप बहुत लेमैन के लैंग्वेज में आपको समझाता हूँ। मान लो आपके घर में इंटरनेट है, ये डिवाइस लगा हुआ है, आप, आपके ब्रदर और आपके फैमिली में एक जन और तीन जन इस डिवाइस से कनेक्टेड है। हम वाईफाई, ये वाईफाई भी है ना, हम मोबाइल से इससे कनेक्ट कर सकते हैं, तीन लोग इससे कनेक्टेड है। ठीक है, आप कर रहे हो Facebook, ठीक है, तो मुझे बताओ क्यों तीन लोग इससे कनेक्टेड तो है, लेकिन आप Facebook कर रहे हो तो Facebook का डेटा आप ही को आएगा ना, कोई आपके भाई को या आपके फादर मदर को तो नहीं जाएगा, वो Facebook का डेटा आप ही को आएगा। तो वो Facebook का डेटा आपके मोबाइल से जा रहा है, Facebook के सर्वर तक पहुंच रहा है, वहां से वापस सर्वर जब रिस्पॉन्ड कर रहा है तो डेटा आप ही को मिलेगा। ये काम है ROUTER का, रूटिंग करता है। तो आप इमेजिन करो, वापस से मैं थोड़ा सा डायग्राम क्लमजी हो गया, ये ROUTER इंटरनेट से कनेक्टेड है, ठीक है। अच्छा, यहाँ से कोई पैकेट आया, ठीक है, तुम ये Facebook का पैकेट्स आ रहा है, डेटा आ रहा है, तो ये ROUTER रिसीव किया। अब ROUTER डिसाइड करेगा कि ये पैकेट किसके लिए था, तो रिक्वेस्ट किसने दिया था, सी वन ने। तो ये पैकेट को वापस ROUTER किसको भेजेगा, सी वन को ही भेजेगा। ये काम है ROUTER का। देखो SWITCH कनेक्ट करता है C one, C two, C three को, लोकली सारे सिस्टम्स को, लेकिन ROUTER किसको कनेक्ट कर रहा है, router is connecting this network to this network. ये NETWORK हमारा इंट्रानेट प्राइवेट NETWORK है, ये NETWORK कौन सा हो गया सर, इंटरनेट। समझ आया? ठीक है, तो हाँ, अब मुझे बताओ सर, आपके घर में इंटरनेट जो है उसके लिए ROUTER चाहिए? हाँ चाहिए। क्यों चाहिए? ताकि जब मैं Facebook करूं तो ये ROUTER के कारण मुझे ही सिर्फ Facebook का डेटा मिले। अगर मैं इंस्टाग्राम कर रहा हूँ या मेरी मेरी सिस्टर इंस्टाग्राम कर रही है तो मेरा Facebook का डेटा उसके पास नहीं जाए, उसको इंस्टाग्राम का ही डेटा मिले। ये काम कौन करता है? ROUTER. राउट मतलब रूट करना, ROUTER मतलब स्पेलिंग देखो R O U T E R, route करता है ये। जिसने डेटा का पैकेट मांगा है, सी वन चाहता है Facebook करे तो Facebook का डेटा सिर्फ वापस सी वन को ही मिले। This is the work of router. तो दो NETWORK को ये कनेक्ट कर रहा है, हमारे इंट्रानेट को और हमारे इंटरनेट को। समझ में आया? अब थोड़ा बहुत डिफरेंस यहाँ हम पढ़ते हैं। देखो what is a router, ये भी एक कम्युनिकेशन प्रोसेसर है। देखो हर चीज में आप ये लाइन लिख देना, hub is also a communication processor, switch is also a communication processor, router is also a communication processor. So router is a communication processor that interconnects networks based on different rules और प्रोटोकॉल्स। डिफरेंट रूल और प्रोटोकॉल। ये इंट्रानेट था और ये यहाँ पे कनेक्ट किसको किया, इंटरनेट को कनेक्ट किया। So these two networks are on different rules and protocols, ठीक है। देखो, so that a telecommunication message can be routed to its destination. A router like a switch forwards the packets based on address. मैंने आपको कहा था SWITCH को क्या एड्रेस पता रहता है, सी वन को इस डायग्राम में पता था, यहाँ वापस देखो क्या सी वन सॉरी <clears throat> हाँ सी वन को पता था कि सी फाइव का है, इसीलिए सिर्फ और सिर्फ डेटा यहीं पे जाता है। तो SWITCH को एड्रेस पता रहता है, HUB को एड्रेस नहीं पता रहता, SWITCH को एड्रेस पता रहता है, ठीक है। अब यहां क्या लिखा है, router like a switch forwards packets based on address. Router को पता रहता है कि कौन Facebook का पैकेट पेज को रिक्वेस्ट कर रहा है, और जब वहां से डेटा आ जाएगा Facebook के सर्वर से तो ROUTER को पता रहेगा कि वो पैकेट मुझे किसको पहुंचाना है, ठीक है। So router like a switch forwards packets based on address, लेकिन it uses I P address to forward packets. बहुत important point, main point of difference. देखो it uses I P address, I P मतलब internet protocol, I P address use करता है। देखो अब मैं आपको बहुत लॉजिकली कुछ वापस समझाता हूँ। Any computer which is connected to internet will have an I P address, ठीक है। अब ये ये थोड़ा सा ना मेरे मेरे से ये डायग्राम क्लमजी हो गया है, मैं आपको दोबारा एक बार थोड़ा सा नीटली कोशिश करता हूँ बनाने की, ठीक है। चलो मैं बोलता हूँ कि सी वन, सी टू और सी थ्री घर के तीन लोग हैं और अपना अपना डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और इन लोग तीन कनेक्टेड है मान लो SWITCH से और फिर ROUTER से। मैंने SWITCH बनाया नहीं, ROUTER लिख दिया डायरेक्ट, ठीक है। C one is trying to access Facebook, क्या एक्सेस कर रहा है, Facebook. इनका रिक्वेस्ट गया यहाँ, ये आगे रिक्वेस्ट भेजेगा इंटरनेट की दुनिया में, ये हमारा इंटरनेट, ठीक है। फिर सिमिलरली इंटरनेट से रिप्लाई आएगा, वापस ROUTER में आया। अब ROUTER ये देखेगा कि ये जो रिप्लाई आया, ये जो डेटा पैकेट्स आए हैं, आप खुद मुझे बताओ ROUTER किसको भेजेगा, सी वन को ही भेजेगा ना। तो ये काम है ROUTER का, रूट करना data packets to the destination, ठीक है। तो ये पैकेट वापस आके सी वन को ही मिलेगा। इमेजिन करो सी टू को मिल गया होता तो क्या होता, घर में जो इंटरनेट कर रहा है, कोई भी कुछ कर रहा है, दूसरे को भी दिखेगा, तो ऐसा तो नहीं होता ना। सो ROUTER का ये काम है। Now try and understand, since C one is connected to internet, it is going to have its own I P address. C two connected है, इसका खुद का I P address होगा। सी थ्री भी कनेक्टेड है, इसका खुद का I P address होगा। अब जब Facebook के लिए मैंने रिक्वेस्ट किया सी वन ने, तो ROUTER के पास उसका आईपी एड्रेस आ गया कि ये आईपी एड्रेस वाला computer is trying to access Facebook, ठीक है। तो उसने आगे रिक्वेस्ट भेजा इंटरनेट को। इंटरनेट से जब वापस डेटा आया तो उसमें उस डेटा पैकेट में, उस डेटा पैकेट, मान लो ये पैकेट्स आ रहे हैं, उस डेटा पैकेट में आईपी लिखा हुआ था कि ये डेटा पैकेट किसके लिए है, ठीक है। तो जैसे ही वो डेटा पैकेट ROUTER ने रिसीव किया, ROUTER को पता चल गया अच्छा ये आईपी तो सी वन का है, तो उसको सिर्फ इसी को फॉरवर्ड कर दिया। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ROUTER को, ROUTER इंटेलिजेंट है SWITCH की तरह, इसको एड्रेस पता रहता है कि किस कंप्यूटर को भेजना है, बट ROUTER कौन सा एड्रेस यूज करता है, आईपी एड्रेस। याद रखना हर कंप्यूटर जो कनेक्टेड है ना इंटरनेट से, उसका अपना आईपी एड्रेस होगा। बात समझ में आई? ठीक है सर। अब अपन ने बात कर, अपन यहाँ पे डायग्राम पे आ जाते हैं। हम लोग ये बात कर रहे थे कि सर SWITCH को भी पता है, SWITCH सी वन जब डेटा भेजना चाहता है तो वो सिर्फ सी फाइव को ही भेजता है, तो मतलब SWITCH को भी पता है एड्रेस क्या है, ठीक है। लेकिन आप मुझे बताओ, मैंने आपको क्या कहा था कि SWITCH तो सिर्फ किसके लिए काम आता है, लैन के लिए। हम यहाँ इंटरनेट से कनेक्टेड हो नहीं हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जब मान लो ये C one, C two, C three, C four, C five internet से कनेक्टेड नहीं है, तो इनका आईपी एड्रेस तो होगा ही नहीं। तो SWITCH कैसे पहचानेगा, SWITCH फिर कौन सा एड्रेस यूज़ करेगा? सी वन से सी फाइव में डेटा भेजना है तो SWITCH कौन सा एड्रेस यूज़ करेगा? तो SWITCH जो एड्रेस यूज़ करता है ना उसको हम लोग बोलते हैं मैक एड्रेस। मैक एड्रेस होता है, मैक का मतलब होता है, अभी हम लोग पढ़ेंगे इस दोनों एड्रेस के बारे में, media access control. This is the difference between switch and hub. वापस SWITCH एंड ROUTER, सॉरी मैं फिर बोल रहा हूँ, देखो ROUTER और SWITCH दोनों इंटेलिजेंट है। ROUTER और SWITCH सिर्फ इंटेंडेड रेसिपिएंट को ही डेटा भेजते हैं। Sir what is the difference? Difference ये है कि SWITCH सिर्फ एक network, लोकल एरिया network के लिए काम आता है, लेकिन अगर आप दो अलग अलग टाइप के network को कनेक्ट करना चाह रहे हो, for example your internet and intranet local area network, इन दो network को आप कनेक्ट करना चाह रहे हो तो हमें कौन सा डिवाइस लगेगा? हमें ROUTER लगेगा। बात समझ में आ गया? ठीक है सर। ROUTER कौन सा एड्रेस यूज करता है? Router uses I P address because her computer internet से कनेक्टेड है। सर SWITCH में SWITCH ज़रूरी नहीं है कि सारा कंप्यूटर्स कनेक्टेड हो इंटरनेट से, तो SWITCH कौन सा एड्रेस यूज करता है? SWITCH मैक एड्रेस यूज करता है। और मैक एड्रेस क्या अभी मैं आपको बताऊंगा। फॉर the timing आप एक बार लिखो कि SWITCH क्या एड्रेस यूज करता है, मैक एड्रेस। ठीक है, यहाँ नोट कर लेना, यहाँ पे शायद लिखा हुआ नहीं है, आप यहाँ नोट कर लो, SWITCH लिख लो please, switch uses M A C address. ये है क्या अभी मैं आपको समझाऊंगा, आपके कोर्स में है ये। Switch uses MAC address, ठीक है, चलो पहले एक बार ROUTER को कंप्लीट कर लेते हैं। A network router is quite different from switch or hub since its primary function is to route data packets to other networks. दूसरे network को ये connect करता है instead of just the local computers. Hub और SWITCH, फिर बोल रहा हूँ मैं सर, हर HUB और SWITCH सिर्फ LAN के लिए काम आता है, लोकली सिस्टम्स को कनेक्ट करने के लिए काम आता है, बट ROUTER दूसरे NETWORK को कनेक्ट करने के लिए काम आता है, ठीक है। And router is quite common to find in homes and businesses since it allows your network to communicate with other networks including the internet. तो घर पे ये जो डिवाइस है ना आपका सर, ये ROUTER है, this is router, but try and understand कि इंटरनेट के लिए सर मॉडेम भी ज़रूरी है। तो ये आपका मॉडेम राउटर्स में most of the routers have inbuilt modem also, तो ये हमारा all in one kind of device है, ठीक है। क्लियर हो गया आपको। अब मैं आपको एक बहुत सिंपल बात बताता हूँ कि ये जो ROUTER, SWITCH, HUB है ना, सब ऑलमोस्ट एक ही डिवाइस होता है। आजकल सब ऑल इन वन डिवाइस है। This particular device that this can be used as a router, this can be used as a switch also. अब कैसे देखो, यहाँ पे पोर्ट्स है, ये जो मैं होल्स बना रहा हूँ ना, ये जो चार पोर्ट आपको दिख रहे हैं ना, वन टू थ्री फोर, ये चार पोर्ट में मान लो मैं चार कंप्यूटर कनेक्ट कर देता हूँ। ये येलो पोर्ट जो आपको दिख रहा है, this is for internet, ठीक है। मैं इसमें कोई वायर नहीं डालता, मतलब इसमें इंटरनेट कनेक्शन है ही नहीं, मैं सिर्फ चार कंप्यूटर को यहाँ कनेक्ट कर देता हूँ। तो अगर मैं सिर्फ चार कंप्यूटर को कनेक्ट करूँगा ना, तो this can act as a switch और HUB. इंटरनेट नहीं है, सबका अपना अपना मैक एड्रेस होगा, उससे ये आइडेंटिफाई कर लेगा। लेकिन अगर मैं यहाँ इंटरनेट भी कनेक्ट कर देता हूँ तो ये ROUTER बन जाएगा, ठीक है। तो डिवाइस सस्ता हो गया, ये मॉडेम भी है, SWITCH भी है, HUB भी है, all in one kind of device है आपको, ठीक है। चलो हाँ, अब आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि आप दो एड्रेस बार बार सुने, I P address और मैक एड्रेस, उसको हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। आपका टॉपिक में है आ, हाँ चलो पहले I P address पे आ जाओ। I P address इसको हम बोलते हैं internet protocol, is a unique identifying number. ये भी यूनिक है, सब सबका I P address अलग रहेगा, जो भी डिवाइसेस इंटरनेट से कनेक्टेड है उनका एक यूनिक I P address होता है। So I P address is a unique identifying number assigned to every device that communicates on the internet, whether it be a personal computer, tablet हो, चाहे तुम्हारा स्मार्टफोन हो, सबका अपना I P address होगा, ठीक है। और ये बात समझ में आ गया, but the only condition is it has to be connected to the internet, ठीक है। अभी देखो I P V four चल रहा है, we four मतलब version four. I P V four addresses are usually represented in, तुम्हारा I P address कैसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखेगा देखो, या हम बोल सकते हैं one nine two dot one six eight dot कुछ कुछ ऐसा हमें दिखेगा, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इस कंप्यूटर का भी अगर I P address हमें दिख सकता है, मैं आपको दिखाता हूँ। So I P V four address, V four मतलब ये वर्जन फोर है, अभी I P का वर्जन फोर वाला चल रहा है। I P V four addresses are usually represent in dot decimal notation. Dot decimal का मतलब तीन नंबर होगा, उसके बाद एक डॉट, तीन नंबर तक हो सकता है, फिर दो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है। तो आ, क्या ध्यान रखना है, मैक्सिमम थ्री नंबर्स फिर dot. Consisting of four decimal numbers each ranging for four decimals हो गए टोटल में, वन टू थ्री और four, each ranging from zero to two fifty five, ठीक है, सेपरेटेड बाय डॉट्स, ठीक है। अब क्या हो गया, लेकिन आप देखो इस हम हम क्या बोल रहे हैं, जीरो से टू टू फिफ्टी फाइव का रेंज होगा, फिर डॉट, फिर कोई भी नंबर हो सकता है जीरो से टू फिफ्टी फाइव डॉट, फिर जीरो से टू फिफ्टी फाइव के बीच में कुछ भी हो सकता है और डॉट, और फिर जीरो से टू फिफ्टी फाइव। तो ऐसा I P address होता है, ठीक है। लेकिन आप देखो दिन भर दिन इतने कंप्यूटर्स नए बिक रहे हैं, यूसेज ऑफ इंटरनेट कितना कंसिडरेबली बढ़ गया है, तो ये न, ये लिमिटेशन हो गया। अब एक टाइम ऐसा हो जाएगा कि हमारा I P address देने के लिए और बचेगा ही नहीं, क्योंकि सारे I P address already लग चुके होंगे। एक पॉइंट ऑफ टाइम पे इतना डिवाइसेस इंटरनेट को कनेक्टेड होगा कि नया I P address assign ही नहीं कर पाएगा, because there is a limitation, no, ठीक है। So what is going to happen is, अब क्या हो गया, I P V four जो है ना, ये ये वर्जन थोड़ा सा पुराना हो गया, अब नया वर्जन पे हम आ गए हैं I P V six, ठीक है। हालांकि हमारे कोर्स में नहीं है, बट आपको सिर्फ ये ध्यान रखना, देखो क्या लिखा हुआ है, because of the growth of internet and the depletion of and the depletion of available I P four addresses, a new version of I P I P V six बोलते हैं, is currently being phased in. पूरा भी नहीं आया, थोड़े थोड़े ग्रेजुअली इसको लाया जा रहा है, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान रखना, I P address her device का होगा जो कि इंटरनेट को कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। अभी ये डिवाइस मेरा इंटरनेट हालांकि कनेक्टेड नहीं है, बट अगर मैं आपको दिखाऊं कि हम इंटरनेट को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको यहाँ शो करता हूँ, रुको। हाँ, आ, क्या हो गया ये, हम कमांड प्रॉम्प्ट में जाएंगे, रुको, ये थोड़ा सा आपके लिए हो सकता है टेक्निकल हो, बट कोई बात नहीं। आ, देखो मैं आपको इस सिस्टम का I P address हम कैसे निकालते हैं, ये थोड़ा टच स्क्रीन है ना तो मेरे को दिक्कत आ रहा है। हाँ, I P मैं कमांड लिख रहा हूँ I P config, ठीक है, और एंटर किया तो यहाँ देखो कुछ कुछ, हालांकि बहुत छोटा है, मैं इसको जूम नहीं कर पाऊँगा। Auto configuration I P address four लिखा हुआ है, one six nine dot two five four dot one seven zero dot one seven seven. यह जो मेरा माउस कर्सर जहाँ मैं मूव कर रहा हूँ, this is our I P address, ठीक है, समझ में आया। तो ऐसे हम I P address अपना निकाल भी सकते हैं। हालांकि ये लोकल I P address भी हो सकता है, इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, इंटरनेट से कनेक्ट होगा तो अपना I P address भी रहेगा, ठीक है। तो this is I P address. अच्छा, याद रखना राउटर्स कौन सा एड्रेस यूज करता है, because हम इंटरनेट को कनेक्ट कर रहे हैं, अपना प्राइवेट NETWORK को हम इंटरनेट से कनेक्ट करें तो ROUTER काम में आएगा, तो ROUTER यूजेस I P address, ठीक है। लेकिन SWITCH, सर SWITCH तो सिर्फ चार पांच डिवाइस, दस डिवाइस, पंद्रह डिवाइस आपका कंप्यूटर को कनेक्ट कर रहा है, जरूरी नहीं है इंटरनेट हो, तो SWITCH I P address use नहीं करता। SWITCH कौन सा एड्रेस यूज करता है? SWITCH यूज करता है मैक एड्रेस। क्या होता है ये देखो, मैक का मतलब है media access control address is referred to as MAC address. It is unique identification number assign to N I C. कहीं पढ़ा था ना अभी N I C, N I C first point of contact है, मतलब आपका जो आपको मैंने अभी डायग्राम ऊपर पढ़ा था ना, what is N I C, देखो वापस आ जाओ, वापस देखो डायग्राम कहाँ गया, ये रहा, ये एन आई सी है। आपको कंप्यूटर आपका कनेक्ट करना है तो इसी पोर्ट में तो हम वायर को इंसर्ट करेंगे ना, तो एन आई सी का एड्रेस होता है, एन आई सी का एड्रेस होता है, ये बार बार चेंज नहीं होता like I P address. I P address तो आप अलग अलग इंटरनेट को कनेक्ट करोगे, अलग अलग I P address होगा। मैक एड्रेस हर बार आपका डिवाइस का सेम रहेगा। क्यों? क्योंकि ये एड्रेस मैन्युफैक्चरर डाल के देता है, ये डिवाइस का जो मैन्युफैक्चरर होगा ना वो आपको मैक एड्रेस डाल के रहेगा, तो ये कभी भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो मीडिया एक्सेस देखो क्या है, it is unique identification number assign to N I C. कौन असाइन करता है? By the manufacturer, and it is stored in ROM. याद है रोम पढ़ा था, रीड ओनली मेमोरी, मैंने वहां पे भी आपको समझाया था कि रोम में कुछ कुछ इंफॉर्मेशन होते हैं जो मैन्युफैक्चरर डाल के देते हैं, ठीक है, और रीड ओनली मेमोरी हम इसको चेंज नहीं कर सकते। तो आपके आपको याद है ना चार टाइप के मेमोरी हमने पढ़ा था, इंटरनल स्टोरेज, प्राइमरी, प्राइमरी में रैम रोम पढ़ा था, फिर वर्चुअल मेमोरी पढ़ा था, फिर सेकेंडरी स्टोरेज। कहाँ पढ़ा था सर ये? हार्डवेयर। हार्डवेयर कहाँ पढ़ा था? इंफॉर्मेशन सिस्टम कंपोनेंट्स में, ठीक है। चलो, तो मैक एड्रेस कैसा होता है? MAC address is a string of usually six sets of two digits और characters, six sets of two digits और कैरेक्टर्स। जैसे एग्जांपल ये कितने यहाँ पे सेट्स है, one two three four five six, और टू डिजिट्स और कैरेक्टर्स है, ठीक है। I P address में क्या था? I P address में जीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव में चार सेट, डॉट डेसिमल नोटेशन हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पढ़ा था ना, ये रहा, अच्छा ये लिखा ही था मैंने, क्लियर है ये। तो मैक एड्रेस कौन असाइन करता है? ध्यान रखना I P address will keep on changing. आज मैं अपने घर के इंटरनेट से कनेक्टेड हूँ तो I P दूसरा रहेगा, मैं कहीं और जाके दोस्त के घर से इंटरनेट करता हूँ तो I P दूसरा रहेगा। तो I P keeps on changing but MAC address कभी चेंज नहीं होता। आप चाहो तो अभी अपना फ़ोन निकाल के सेटिंग्स में जाके अबाउट the phone ये सब में जाओगे ना तो आपको मैक एड्रेस भी, आपका फ़ोन का भी मैक एड्रेस मिल जाएगा और वो कभी भी चेंज नहीं होता। तो ध्यान रखना मेरी बात कि SWITCH मैक एड्रेस यूज़ करता है और तभी वो सी वन जो कंप्यूटर था सी फाइव को भेज पाएगा। HUB कोई भी एड्रेस को पहचान नहीं पाता, ना मैक ना I P कुछ। HUB थोड़ा बुद्धू टाइप का डिवाइस है, इसीलिए वो सबको ब्रॉडकास्ट कर देता है, ठीक है। खैर मैंने काफ़ी टाइम ले लिया आपको समझाने के लिए, ये तीन चार कंसेप्ट है, कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है छोटे छोटे क्वेश्चंस के लिए। अच्छा एक चीज़ और, एक फटाफट वर्ड पढ़ लो, डेटा पैकेट। मैं आपको अभी बताया कि हम लोग हर जगह देखो ना वर्ड पैकेट यूज़ कर रहे हैं, आ, लेकिन मैंने आपको समझाया नहीं पैकेट क्या है। ये देखो, a router like a switch forwards packets based on address, यहाँ पे भी पैकेट वर्ड यूज़ किया, इधर भी देखो क्या यूज़ किया HUB में, SWITCH में, where the switch differs from a hub is in the way it handles packets of data. तो what do you mean by packet, वो हम यहाँ पे अभी डिस्कस करते हैं। uh, एक बार पैकेट का डेफिनेशन पे भी फटाफट से आ जाते हैं। सो पैकेट is the, देखो इंपॉर्टेंट है definition, it is a fundamental unit of data transmitted over the internet, fundamental unit. लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड यहाँ क्या ध्यान रखना है, packet is the fundamental unit of data transmitted over the internet. Sir सिर्फ और सिर्फ जो हमारा डेटा इंटरनेट पे जाता है ना उसको हम पैकेट्स बोलते हैं, ठीक है। इंटरनेट uh, पे जो डेटा ट्रैवल करता है that is in the form of packet, ठीक है। तो बेसिकली मुझे ये बोलना चाहिए कि अगर मैं ROUTER uh, के टर्म्स में बात करूँ, ROUTER में तो क्या होता है, हमारा इंट्रानेट कनेक्ट हो जाता है किससे, let's say internet. क्योंकि इंटरनेट है तो I can say data will travel in the form of packet, इधर जाएगा भी इधर से आएगा भी in the form of packet. लेकिन अगर सर मैं SWITCH के टर्म्स में बात करूँ, यहाँ पे तो इंटरनेट है ही नहीं, यहाँ पे तो सिर्फ क्या है लैन, यहाँ पे तो सिर्फ क्या है इंट्रानेट। तो प्लीज़ ध्यान रखना, SWITCH के अंदर जब मान लो हमारे पांच कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, तीन चार कंप्यूटर कनेक्टेड है आपस में, तो इन लोग जब आपस में शेयरिंग करेंगे, सी वन ने कुछ भेजा डेटा सी फोर को, तो उसको हम लोग पैकेट नहीं बोलते, उसको हम लोग बोलते हैं फ्रेम, उसको हम लोग बोलते हैं फ्रेम्स। आप हालांकि हमारे बुक में इंटरचेंजेबली यूज़ किया हुआ है, बट थोड़ा सा अगर मैं आपको टेक्निकली बताऊं तो SWITCH में, क्योंकि SWITCH और HUB में इंटरनेट से कोई लेना देना नहीं है, तो यहाँ जो डेटा इधर उधर जाता है उसको हम लोग बोलते हैं फ्रेम्स। लेकिन ROUTER आप यूज़ करोगे या जहाँ इंटरनेट आ जाता है वहाँ डेटा ट्रैवल करता है in the form of packets, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आइडियली अगर मैं बोलूँ, ROUTER में they are using the word packet, it is okay, but switch और HUB में उनको कौन सा वर्ड यूज करना चाहिए, फ्रेम्स। तो यहाँ देखो, where the switch differs from a hub is in the way it handles packets of data के जगह वर्ड क्या यूज करना चाहिए था, frames of data. When a switch receives a particular frame of data, it determines what computer or the device the frame is intended for and sends it only to that computer. But इतना टेक्निकली कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैंने आपको सिर्फ नॉलेज के लिए ये बता दिया, ठीक है।
ओके, क्योंकि आप डेफिनेशन देखो ना, बहुत क्लियरली ये स्टेट कर रहा है, packet is a fundamental unit of data transmitted over the internet. तो आपके मन में ये सवाल जरूर आता कि सर SWITCH में तो इंटरनेट का लेना देना ही नहीं है, तो SWITCH में भी हम वर्ड पैकेट बोल रहे हैं, तो SWITCH में आइडियली वर्ड क्या यूज़ किया जाएगा, फ्रेम्स। बट हमारे बुक में पैकेट ही लिखा हुआ है, तो it is up to you आप कौन सा वर्ड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Okay, so when a device intends to send a message to another device, for example your P C या laptop mobile is connected to YouTube, तो it breaks the message down into smaller pieces called packets. YouTube में आप एक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो इतना बड़ा वीडियो तो आपको एक बार में नहीं आएगा ना, तो छोटा छोटा पैकेट्स बन के आपके सिस्टम में आता रहता है। एक बड़ा data is broken down into smaller chunks of packet, ठीक है। और हर पैकेट में क्या रहता है आप ध्यान दो। मान लो ये आपका लैपटॉप है और ये बड़ा सारा यूट्यूब का सर्वर है, यहाँ से वो आपको डेटा पैकेट्स भेज रहा है, तो हर पैकेट में क्या रहेगा, सेंडर्स एड्रेस कि किसके यहाँ से पैकेट आया, डेस्टिनेशन एड्रेस, एड्रेस रहेगा। एड्रेस कौन सा भैया, कौन सा एड्रेस, ये I P address, ठीक है। पैकेट की बात कर रहे हैं ना, इंटरनेट। तो यूट्यूब जब आपको डेटा भेजेगा तो उस पैकेट को कैसे पता रहता है कि ये वाला डेटा इसी लैपटॉप में जाना है, वो because of I P address, ठीक है। So each packet has a sender address, the destination address, sequence number and piece of overall message. Sequence number क्यों? क्योंकि बहुत सारा डेटा जाता रहता है, तो कोई डेटा पैकेट पहले पहुंच जाएगा, कोई बाद में, तो भैया वो आपको तो सीक्वेंस में आना पड़ेगा ना, तो सीक्वेंस नंबर भी रहता है वन टू थ्री ऐसा, ठीक है। बात समझ में आ गई। So what is packet, keyword ध्यान रखना, it is a fundamental unit of data transmitted over the internet, main word over the internet, ठीक है। चलो ऑल राइट, सो यहाँ पे भी हमारा तीन कंसेप्ट खत्म हुआ। ओके, अब हाँ, अब हम बात करते हैं और कुछ डिवाइसेस की। तीन काफ़ी सिंपल डिवाइसेस है, we are going to discuss. देखो मैंने तीन डिवाइस मेजर जो थे आपको बता दिया, जिसमें बच्चों को कंफ्यूजन होता है, HUB, SWITCH और ROUTER, बहुत क्लियरली मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट is bridge, repeater और गेटवे। अब बहुत लॉजिकली पॉइंट देखना क्या होता है। मान लो मेरा, मैं आपको कुछ डायग्राम बना रहा हूँ वापस, सी वन, सी टू और सी थ्री तीन सिस्टम है, ठीक है, और ये कनेक्टेड है तीनों किससे सर, HUB से। ये डिवाइस है कनेक्टेड है HUB से, तो HUB में होने से क्या होगा, फिर मैं बता देता हूँ, अगर सी वन सी थ्री को डेटा भेजता है तो सी टू को भी मिल जाएगा, तो बेसिकली ब्रॉडकास्टिंग होगा। ये बात समझ में आता है आपको, ठीक है। तो मान लो ये ये क्या C one C two C three एक लैन में आया, this is this a LAN और not, yes I am naming it as LAN one, this is my LAN one, ठीक है। मान लो I have, मेरा ऑर्गेनाइजेशन में एक और डिपार्टमेंट है, उसमें भी कुछ कुछ लैपटॉप्स है, C four, C five, C six और सी सेवन। इसको भी मैंने क्या किया, एक दूसरे HUB से कनेक्ट किया। Now C four, C five सी सिक्स और सी सेवन, क्या ये आपस में कनेक्टेड है? हाँ। तो क्या ये भी एक लैन हो गया? हाँ जी सर, ये भी एक लैन है। ये कौन सा लैन हो गया? लैन टू। क्लियर है? ओके। Now मुझे एक चीज़ बताओ, अगर सी वन को, बहुत ध्यान से सुनना, if C one wants to communicate to let's say C five, will it be possible now? No. ठीक है, क्योंकि सी वन तो लैन में जो है सिर्फ किससे कम्युनिकेट कर सकता है? सी वन, सी टू और सी थ्री से। बट सी वन को सी फाइव से बातचीत करनी है। तो now what is going to happen, please try and understand. ये HUB में ना, HUB को, इन दोनों HUB को मैं एक और डिवाइस से कनेक्ट करूंगा, ठीक है, और इस डिवाइस को हम क्या बोलेंगे? ब्रिज। अब बहुत ध्यान से सुनना, मैंने आपको क्या बोला था, HUB क्या करता है? ब्रॉडकास्ट, ठीक है। सी वन ने एक मैसेज भेजा HUB को, सी वन ने मैसेज भेजा HUB को, HUB क्या करेगा? क्या सी टू को भी वो जाएगा? जाएगा। सी थ्री को भी जाएगा? जाएगा। सी वन ने किसको मैसेज भेजा? सी फाइव को। अब HUB यहाँ पे भी उस मैसेज को भेजेगा, क्योंकि hub is bridge is also connected to hub. Now what is going to happen is, क्योंकि सी वन किसको मैसेज देना चाह रहा था? सी फाइव को, तो ये ब्रिज क्या करेगा, वो पैकेट रिसीव करेगा और इसको आगे फॉरवर्ड कर देगा ताकि सी फाइव को मैसेज मिल जाए। बात समझ में आ गया? ठीक है। तो what is happening, try and understand. हम यहाँ पे दो अलग अलग NETWORK को कनेक्ट कर रहे हैं। हमारे ही ऑर्गेनाइजेशन में मान लो लैन वन था, लैन टू, उसको हम कनेक्ट कर रहे हैं। ये ब्रिज का काम है, ठीक है। और ब्रिज में जनरली ये जो पोर्ट्स होते हैं दो ही होते हैं, ये दो ही पोर्ट वाला ब्रिज जनरली होता है, ठीक है। बट सर अगर हमें सी वन और सी फाइव को बात करानी ही थी, अगर हमें सी वन और सी फाइव को बात करानी ही थी तो हम सर क्या कर सकते हैं? आप दूसरा मुझे तरीका बताओ, क्या इन सभी को हम लोग आज के दिन एक SWITCH में कनेक्ट कर सकते हैं या नहीं? ये छोटा पड़ गया मेरा switch, C one, C two, C three, four, five, six और सेवन। क्या सर हम इनको एक साथ कनेक्ट कर सकते थे? ऑब्वियसली कर सकते थे आप SWITCH में, ठीक है। ये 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 सिनेरियो वन है ऊपर वाला, नीचे सिनेरियो टू की मैं बात कर रहा हूँ। अब सी वन जब SWITCH में सी सेवन फाइव को मैसेज भेजा था ना, भेजना चाहेगा तो वो मैसेज डायरेक्टली किसको जाएगा? सी फाइव को चला जाएगा। तो फिर सर ये ब्रिज का क्या काम है? कोई काम नहीं है, आज के दिन ऑब्सोलीट है ये ब्रिज, कोई यूज़ नहीं करता, ब्रिज कोई भी यूज़ नहीं करता। लेकिन आप देखो ना, मैंने HUB भी तो बोला था ऑब्सोलीट है, तो जब मैं यहाँ HUB बनाया हूँ ना, तभी मैंने क्या यूज़ किया है?
ब्रिज। ब्रिज क्या इंश्योर करता है, मैं फिर से बोल रहा हूं आपको, दो लैन को कनेक्ट करता है, दो सिमिलर लैन को कनेक्ट करता है। ROUTER भी दो अलग, ROUTER और ब्रिज में देखो अब डिफरेंस क्या है। ब्रिज दो सिमिलर लैन को कनेक्ट कर रहा है, लेकिन ROUTER दो अलग अलग NETWORK को कनेक्ट कर रहा था, जिसमें एक दो अलग अलग टाइप ऑफ NETWORK को कनेक्ट कर रहा था, जिसमें एक इंटरनेट था, दूसरा इंट्रानेट था। बट यहाँ ये दोनों इंट्रानेट को कनेक्ट कर रहे हैं या नहीं? Is is this LAN, is this my intranet और not? Yes. Is this also my intranet और not? Yes. So bridge is also connecting two networks but same networks, लेकिन ROUTER दो अलग अलग NETWORK को कनेक्ट कर रहा था। बात समझ में आई? ठीक है सर। इस सिनेरियो में, अगर इस सिनेरियो में प्लीज़ आप बहुत ध्यान से कंसेप्ट समझना। सर हम ब्रिज नहीं यूज़ करके हम सर सबको HUB से भी तो कनेक्ट कर सकते थे। आप बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन उसमें क्या होगा, सी वन को सी थ्री से बात करना है। अब चलो ये सिनेरियो भी मैं आपको बता देता हूँ। Let us से यहाँ से सब कनेक्टेड है, C one two three four five six और सेवन सब कनेक्टेड है। अब सिर्फ सी वन और सी थ्री को बात करना था, लेकिन अगर ये HUB है तो ये मैसेज सी टू को भी जाएगा, four five six seven. Unnecessary तुम्हारा ट्रैफिक क्या होगा, traffic, network traffic is going to rise unnecessarily. हाँ ब्रिज हटा दो ना, हम सातों डिवाइस को HUB में कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन तुम्हारा फालतू में ट्रैफिक क्या होगा, फोर फाइव सिक्स सेवन भी डिस्टर्ब होते रहेंगे। भेजना था मैसेज वन को थ्री से, लेकिन फोर फाइव सिक्स सेवन को भी मैसेज मिलेगा। So your network traffic is going to be very high here. In order to avoid this हमने क्या किया, दो लैन बना दिया। C four five six seven आपस में ज़्यादा बात करते हैं और वन टू थ्री आपस में ज़्यादा बात करते हैं, लेकिन वन को फाइव से कभी कभी बात करना होता है, उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, ब्रिज। ठीक है, ये दो दोनों जो ऊपर मैंने डायग्राम बनाया ना, ये पुराने ज़माने की बात थी। आज के दिन तो हम क्या यूज़ करेंगे सर, SWITCH. तो bridge is also a legacy system, इतना काम में आज के दिन नहीं आता। क्लियर है? ठीक है। अब एक बात बहुत वापस सुनो सर, ब्रिज और ROUTER में क्या डिफरेंस है? ब्रिज भी दो NETWORK को कनेक्ट करता है, ROUTER भी, बट ब्रिज दो सिमिलर लैंड्स को कनेक्ट करता है या NETWORK को, और ROUTER दो अलग अलग प्रोटोकॉल्स या रूल्स के NETWORK को कनेक्ट करता है। यहाँ पे बहुत ध्यान से डेफिनेशन पढ़ना, ये क्लियरली लिखा हुआ है, router is a communication processor that interconnects networks based on different rules और प्रोटोकॉल्स। लेकिन bridge is a communication processor that connects numerous local area networks. मतलब ये कौन सा NETWORK हो गया, सिमिलर नेटवर्क्स को ये कनेक्ट करता है। सिमिलर, यहाँ पे वर्ड है डिफरेंट, डिफरेंट और ये है similar. Bridges are typically used to separate parts of the network that do not need to communicate regularly but they still need to be connected. ठीक है, एक बस पॉइंट ध्यान रखना, if the destination address is not on the other side of the bridge it will not transmit data. हाँ, अगर अगर सी वन को इस डायग्राम में फिर आ जाओ, सी वन को सी फाइव को मैसेज नहीं भेजना था, सी थ्री को ही भेजना था, और हमारा ये NETWORK बना हुआ है। तो सी वन जो डेटा भेजेगा HUB के पास जाएगा, HUB ने वो डेटा सी टू को भी भेजना है, सी थ्री को भी और ब्रिज को भी भेज देना है। लेकिन ब्रिज देखेगा कि ये डेटा तो सी थ्री के लिए था जो कि ब्रिज के उस पार नहीं है, इसी पार है, तो ब्रिज ना उसको आगे डेटा को नहीं भेजेगा, ये डेटा सिर्फ सी थ्री के पास चला जाएगा और सी टू के पास। इन this way आपका NETWORK ये फालतू में यूज नहीं होगा। तो what is what does bridge does, एक चीज बस एक लाइन और ध्यान रखना, ब्रिज ना थोड़ा सा HUB से स्मार्ट है। ब्रिज बस इतना देखता है कि एड्रेस इस पार, अगर पैकेट इस पार से आया तो मुझे उस पार भेजना है, अगर उस पार का एड्रेस नहीं है, मतलब ये पैकेट में उस पार के लिए ये पैकेट नहीं है, तो उसको आगे नहीं भेजेगा। तो पॉइंट देखो, if the destination address is not on the other side of the bridge, it is not going to transmit the data. ठीक है, देखो कंफ्यूज मत होना, it is very simple, I hope you are able to understand. ये ब्रिज और HUB आज के दिन ऑब्सोलीट है, इतना काम ही नहीं आता। क्लियर है? चलो अब हमारा फटाफट हो जाएगा, अब उतना मेरे को समझाने को कुछ है नहीं। रिपीटर क्या होता है? एक छोटा सा डिवाइस जो कि सिग्नल्स को बूस्ट करता है, एम्पलीफाई करता है। ठीक है, आप बहुत सिंपल टर्म्स में अगर मैं आपको बताऊं, आपने घर में एक वाईफाई लगाया हुआ है, ठीक है, पर एक रूम में एक कोने में प्रॉपर सिग्नल नहीं कैप्चर होता, सिग्नल अच्छे से नहीं आता, तो in that case we can use a repeater. Repeater क्या करता है, इस रूम में थोड़ा भी जो सिग्नल आ रहा है उसको रिसीव करेगा और सिग्नल को बूस्ट कर देगा, वापस से एम्पलीफाई कर देगा, ताकि आपके रूम में प्रॉपर सिग्नल आ जाए। और बहुत ही सस्ता सात सौ आठ सौ रुपये में आपका डिवाइस आता है। जैसे ऑल आउट मशीन होता है ना, आप सीधा सॉकेट में इंसर्ट कर देते हो, वैसा भी छोटा डिवाइस आता है, एम आई ये सब सब ब्रांड का आता है। तो सिग्नल को वो क्या कर देता है, एम्पलीफाई। ठीक है, so repeater is a communication processor that boosts और amplifies the signal before passing it on to the next section of cable in a network. तो क्या इस केस में आप मुझे नेट, हमारा ब्रिज भी समहाउ पता है रिपीटर की तरह काम करता है। यहाँ इस यहाँ से जब वो सिग्नल लेगा ना तो बूस्ट करके क्या करता है, आगे भेज देता है। तो ब्रिज में भी रिपीटर का थोड़ा बहुत कैपेबिलिटीज है। ठीक है, so repeater is a communication processor that boost और amplifies the signal before passing out it to the next section of cable in the network. Repeater enable signal to travel, इससे क्या होता है, लॉन्गर डिस्टेंस तक वो ट्रैवल कर सकता है। ठीक है, खत्म। चलो नेक्स्ट है गेटवे। हाँ, ये भी थोड़ा सा आपको कंफ्यूज हो सकता है, बट एज सच आप मेरी बातों को ध्यान से समझना तो कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं रहेगा। गेटवे क्या है? Gateway is a communication processor, ये भी कम्युनिकेशन प्रोसेसर है that connects network that use different communication architecture. Sir router में भी पढ़ा था डिफरेंट प्रोटोकॉल, यहाँ वर्ड क्या पढ़ लिया, आर्किटेक्चर। अब बहुत ध्यान से समझना मेरी बात, यहाँ जो लिखी हुई है मैं आपको कम पढ़ा के बहुत प्रैक्टिकली समझाता हूँ। आप खुद मुझे बताओ गेटवे का मतलब क्या होता है, कहाँ सुना ये नाम, गेटवे का नाम सुना कहाँ पे सुना ना, गेटवे ऑफ इंडिया ऐसा हम बोलते हैं ना।
So what gateway is मतलब क्या, गेटवे ऑफ इंडिया का क्या मतलब था पहले जब वो बना कि गेटवे ऑफ इंडिया अगर ये है तो इसके अंदर इंडिया है, उसके बाहर इंडिया नहीं है, ठीक है। मतलब इंडिया में एंटर करने के लिए वो गेट बनाया हुआ, तो that is why it is it was it is called as gateway of India. पुराने ज़माने में कोई भी इंडिया से इसराइल, इसराइल से पारसी, पर्शियंस और जो भी आते थे शिप से, पानी के रास्ते से, तो वो उधर से ही एंटर करते थे, वो पोर्ट था बेसिकली। तो that was gate of gateway of that is gateway of India, ठीक है। नाउ यहाँ गेटवे का मतलब क्या है, आप ये समझो, यहाँ नेट हमारा NETWORK में gateway, please try and understand, हमारे NETWORK में वो पॉइंट वो पॉइंट जिसके बियॉन्ड, हमारे NETWORK में वो पॉइंट जिसके बियॉन्ड किसी और का NETWORK स्टार्ट हो जाता है, उसको हम बोलेंगे gateway. Try and understand. Suppose suppose हाँ, ये आपका लैपटॉप है, ठीक है, और ये वायरलेसली आपके घर में ROUTER से कनेक्टेड है, ये आपका ROUTER है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ पे जो NETWORK है, this is still within your control, ठीक है, क्योंकि आप ही के पास है, चाहे आप वायरलेसली कनेक्ट करो चाहे आप इथरनेट केबल लैन वायर से कनेक्ट कर दो, ये आपके कंट्रोल में, ठीक है। लेकिन once router sends your data outside to the internet, तो इस पॉइंट के बियॉन्ड किसी और का NETWORK शुरू हो रहा है, तो हम ये बोल सकते हैं कि ROUTER भी एक तरीके से हमारे लिए क्या है, गेटवे, क्योंकि ROUTER के उस पार, ROUTER के बाद किसी और का NETWORK शुरू हो रहा है। तो हमारे NETWORK के लिए, मेरा NETWORK कौन सा है सर, ये जो मैंने पोर्शन येलो किया, ये हमारा पूरा पोर्शन है ना, तो this is are basically ये जो लाइन मैंने बनाई है गेटवे। तो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या रहेगा, ROUTER. तो router can be termed as our gateway. समझ में आया? तो what is gateway, मैं आपको बहुत ही सिंपल टर्म्स में अगर बताऊं, आप एक लाइन यहाँ लिख भी लो, एक लाइन यहाँ आप नोट कर लो गेटवे uh, के पास, हाँ यहाँ लिख लो, gateway functions as an entry या exit point to a network. मतलब NETWORK, अब ये लैपटॉप है, इस हमारे लिए इस NETWORK का लास्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए, हमारा जो NETWORK है ये ROUTER, तो this is an exit point. और बाहर से कोई पैकेट आएगा तो router is going to be an entry point, तो router can be a gateway. मैं अभी ये नहीं बोल रहा कि ROUTER ही गेटवे है, router can be a gateway. मैं आपको अदर और भी एग्जांपल्स देता हूं कि गेटवे क्या होता है, बट पहले ये ध्यान रखो गेटवे क्या है सर। गेटवे हमारे NETWORK का एग्जिट या एंट्री पॉइंट।
समझ में आया? जिसके बियॉन्ड जिसके बियॉन्ड दूसरा NETWORK चला शुरू हो जाता है जिस पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, this is a gateway, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, एक एग्जांपल यहाँ देखो, home networks, a broadband router, जो ब्रॉडबैंड ROUTER मैंने आपको दिखाया, this is my broadband router home network में। So in home networks broadband router typically serves as the network gateway. तो हमारे घर के कनेक्शन पे ब्रॉडबैंड जो ये ROUTER है, this is going to be your gateway, ठीक है। लेकिन हो सकता है आ, हाँ अब एक बार रुको, मैं थोड़ा सा ये सब क्लीन अप, क्योंकि आपको समझ में आ गया ना, मैं इसको थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ एंड हाँ उसके बाद मैं आपको वापस से समझाता हूँ, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ गई कि घर के NETWORK पे router can be a gateway. लेकिन मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लो हमारे ऑफिस का ये सर्वर है, ठीक है, मेन कंप्यूटर, और बहुत सारे कंप्यूटर्स इससे कनेक्टेड है, सब आपस में लैन में है, ठीक है। अच्छा, और ये इंटरनेट है, ये इंटरनेट है, ठीक है। चलो आ, हाँ, अब क्या होगा, सपोज आप आपको एक मैं ऐसे कंसेप्ट बता रहा हूँ, हमारे कोर्स में नहीं है, मैं गेटवे आपको बेसिकली समझा रहा हूँ। Let us से एक हमारा प्रॉक्सी सर्वर है, ये मेन सर्वर तो हमारे पास पड़ा है, मैं बहुत लेमैन के टर्म्स में आपको समझा रहा हूँ, ठीक है, टेक्निकली थोड़ा रॉन्ग भी हो सकता है, but just to guys make you guys understand, ठीक है। ये सर्वर मेन ओ सर्वर लिखता हूँ मैं, ओरिजिनल सर्वर, इसको थोड़ा जूम भी कर लेते हैं। हाँ, क्या हो रहा है समझना। और मैंने एक और सर्वर भी लगा रखा है, इसको हम लोग बोलते हैं प्रॉक्सी सर्वर, ठीक है, ओके। अब क्या होगा, सी वन को Facebook करना है, सी वन को let's say Facebook करना है, ठीक है। अब सी वन का I P address होगा, हर कंप्यूटर जो इंटरनेट से कनेक्टेड है, मैंने आपको कहा ना, उसका क्या होगा, I P address, ठीक है। अब वो I P address का रिक्वेस्ट जाएगा या ये सर्वर के थ्रू जाएगा, मान लो सर्वर से ही कोई एक्सेस कर रहा है, सर्वर का I P address internet पे जाएगा, तो होगा क्या, ट्राई एंड अंडरस्टैंड, सर्वर का I P address से पहले हमारा वो रिक्वेस्ट किसके पास जाएगा, प्रॉक्सी सर्वर, ठीक है। अब प्रॉक्सी सर्वर ना उस रिक्वेस्ट को आगे भेजेगा Facebook के सर्वर पे। Now try and understand what is going to happen. हमारा मेन सर्वर का I P address अब Facebook के पास नहीं गया, क्योंकि हमारा पैकेट रूट किसके थ्रू हुआ, प्रॉक्सी सर्वर के थ्रू। तो अब Facebook के सर्वर को जो I P address मिलेगा वो किसका मिलेगा, प्रॉक्सी सर्वर का, ठीक है, I P address proxy server का मिलेगा। अब मान लो Facebook भी तुम्हें डेटा भेज रहा है वापस, तो पैकेट्स में I P address होता है, अभी हमने पढ़ा ना, तो वो किसका I P address होगा, प्रॉक्सी सर्वर का, ठीक है। सर ये ऐसा क्यों कर रहे हैं प्रॉक्सी सर्वर, ये सब ध्यान से देना, it is, मैं हालांकि प्रॉक्सी सर्वर के यूज़ का बहुत सारे रीजंस होते हैं, एक मैं आपको सिर्फ पॉइंट बता रहा हूँ जो है सिक्योरिटी। Let's say कोई बाहर से हैकर अटैक करने की भी कोशिश करेगा तो उसको I P address किसका पता चल सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, हमारे प्रॉक्सी सर्वर का, तो वो वहाँ पे अटैक करेगा। हमारा ये सर्वर अभी भी सेफ है। I am just giving you hypothetically some examples, ठीक है। तो इसीलिए हम प्रॉक्सी सर्वर यूज़ करते हैं। नाउ Try and understand. ये प्रॉक्सी सर्वर क्या हमारे कंट्रोल में? हाँ जी सर, हमारे ही NETWORK का पार्ट है। अब इस प्रॉक्सी सर्वर के बियॉन्ड जो है ना वो इंटरनेट की दुनिया है। तो माई माई आ, मेरा ये बनाने का रीज़न ये था कि अब हमारे कॉर्पोरेट NETWORK में, ऑफिस के NETWORK में this proxy server will be a gateway because this proxy server is the last point of contact. Are you able to get my point? हाँ, इसी में हो सकता है ROUTER लगाओ, सब लगाओ, ROUTER तो इधर भी रहेगा, but this is going to be our last point of contact. तो हम बोलेंगे proxy server can be a gateway. ये बात समझ में आया? मैं आपको यही समझा रहा था कि देखो गेटवे का मतलब it doesn't necessarily have to be some separate hardware, ठीक है। आ, वो हमारा ROUTER भी हो सकता है, वो हमारा प्रॉक्सी सर्वर भी हो सकता है। The concept which you have to remember is that कि गेटवे हमारे NETWORK का एंट्री या एग्जिट पॉइंट है। तो यहाँ इस लाइन के इस तरफ मैंने जो भी बनाया, this is beyond our control, ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन का ही पार्ट है, this is our network. इसके बियॉन्ड दूसरे का NETWORK चालू हो जाता है, पब्लिक NETWORK चालू हो जाता है, तो proxy server will be our gateway. भले ही आप एक यहाँ पे प्लीज एग्जाम्पल और नोट करो, ये जो लिखा है ना on home networks, a broadband router typically serves as the network gateway. आप यहाँ एक और एग्जाम्पल नोट करो, जगह जहाँ पे भी बसता है, इन कॉर्पोरेट नेटवर्क्स लिख लो, in corporate networks, in corporate network a proxy server लिख लेना, a proxy server may serve as the gateway. एक और एग्जाम्पल ताकि आपको ये नहीं लगे कि सिर्फ ROUTER ही गेटवे हो सकता है। The the point सिर्फ आपको क्या ध्यान रखना है, ये जो लाइन मैंने लिखा दिया ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। क्लियर है? चलो, सो I believe देखो हमारे डिवाइसेस सारे हो गए, बहुत सारा पढ़ लिया। एक बार मैं आपको फटाफट से रिकॉल करा देता हूँ हमने क्या क्या कर लिया। हमने एन आई सी कार्ड पढ़ा था। देखो N I C card is the first point of contact जो आपका NETWORK, आपके कंप्यूटर को NETWORK से कनेक्ट करेगा। तो what is N I C card? ये वो कंप्यूटर हार्डवेयर है, ये वो कंप्यूटर हार्डवेयर का कंपोनेंट है जो कनेक्ट करता है हमारे कंप्यूटर को किसी और के NETWORK से, किसी भी NETWORK से। सर घर का वाईफाई में कनेक्ट करने के लिए एन आई सी चाहिए? बिल्कुल चाहिए। तो एन आई सी आपके मोबाइल में भी है, टैबलेट में भी है, आपके लैपटॉप्स में भी है, ठीक है। उसके बाद मॉडेम, सर इंटरनेट करोगे मॉडेम चाहिए होगा, ROUTER भी चाहिए? हाँ चाहिए। ROUTER का काम है पैकेट को रूट करना, लेकिन मॉडेम का काम है एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करना और डिजिटल से एनालॉग को कन्वर्ट करना, ठीक है। कन्वर्ट होके आ गया तो अब तीन कंप्यूटर आपके ROUTER से कनेक्टेड है, तो ROUTER को पता कैसे चलेगा कि किसको ये वाला पैकेट भेजना है, कौन Facebook करना चाह रहा था? तो इसीलिए ROUTER हमें चाहिए। ROUTER रूट करता है पैकेट्स जो आ चुके हैं उसको टू the right recipient, ठीक है। ओके सर, हमने HUB पढ़ा। HUB और SWITCH दोनों लैन बनाने के लिए काम में आता है, दोनों नेटवर्किंग डिवाइसेस है। HUB थोड़ा पुराने ज़माने वाला है। HUB क्या करता था, जितने कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, एक ने किसी को मैसेज भेजा तो सबको ब्रॉडकास्ट कर देता है। सर उससे क्या नुकसान है? उससे आपका NETWORK स्लो होगा, अननेसेसरी ट्रैफिक बढ़ेगा, बैंडविड्थ का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं होगा, ठीक है। SWITCH थोड़ा स्मार्ट है, SWITCH को पता रहता है कि सारे कंप्यूटर का क्या एड्रेस है। सर कौन सा एड्रेस? MAC address. तो अगर कंप्यूटर नंबर वन फाइव को मैसेज भी भेजना चाहता है तो वो टू थ्री फोर को नहीं मिलता, it only goes to C five. तो इससे फायदा क्या? फास्ट बैंडविड्थ का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन, ठीक है, ओके। SWITCH और HUB ध्यान रखिए दोनों लैन के लिए काम आते हैं। तो ROUTER क्या काम आता है सर? ROUTER दो NETWORK, दो अलग अलग प्रोटोकॉल्स के NETWORK को कनेक्ट करता है। बेस्ट एग्जांपल can be हमारे ऑफिस का NETWORK, that is intranet, और इंटरनेट को वो कनेक्ट करता है, ठीक है। तो याद वर्ड कीवर्ड क्या ध्यान रखना है कि router is use for connecting networks of different rules और प्रोटोकॉल्स। ROUTER कौन सा एड्रेस यूज करता है सर? I P address. ध्यान रखना इंटरनेट से जो डिवाइस कनेक्टेड होगा उसमें I P address होगा और ROUTER वही एड्रेस को यूज करता है, ठीक है, ओके। ये तीन हमने पढ़ा। फिर ब्रिज क्या आ गया था सर? ब्रिज एक्चुअली HUB के साथ ही पढ़ना चाहिए। ब्रिज भी पुराने जमाने वाला डिवाइस है। ब्रिज दो सिमिलर लैंस को कनेक्ट करता है, ROUTER दो डिफरेंट नेटवर्क्स को कनेक्ट करता है, ब्रिज दो सिमिलर लैंस को कनेक्ट करता है। बट ब्रिज मैसेज, ब्रिज का काम है एक पार से मैसेज लेने के दूसरे पार में भेजना, ठीक है, ये ब्रिज का काम है बस। अच्छा, फिर पढ़ा रिपीटर। रिपीटर कुछ नहीं, दो वर्ड याद रखना, बूस्ट और एम्पलीफाइज the signal. एक जगह से सिग्नल लेके एम्पलीफाई करता है, बूस्ट करता है, ताकि आगे और सिग्नल लंबे डिस्टेंस के लिए, लॉन्गर डिस्टेंस तक ट्रेवल कर सके, ठीक है, ओके। और लास्ट में हमने गेटवे पढ़ा। सर गेटवे कोई भी डिवाइस हो सकता है, प्रोसेसर हो सकता है, it can be a router, it can be a proxy server. Main concept क्या ध्यान रखना है, गेटवे का काम क्या है, it is basically it serves as the entry या exit point exit point to our network, ठीक है। चलो फिर मैंने आपको पैकेट पढ़ा है, बहुत simple, fundamental unit of data transmitted over the internet. उसके बाद हमने पढ़ा मैक एड्रेस, ये एड्रेस मैन्युफैक्चरर देता है, चेंज नहीं होता, मैक मैक एड्रेस चेंज नहीं होता, लिख लेना, does not change, I P address keeps on changing, ठीक है, चलो डन। अब थोड़े बहुत छोटे छोटे और हमारा कंसेप्ट NETWORK से रिलेटेड बाकी है, आ, देख लेते हैं, ईजी है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, <clears throat> इस पर आपको क्वेश्चन आ सकता है। हालांकि ये old course I T S M जो था ना उससे लिया गया ये दोनों टॉपिक, NETWORK टोपोलॉजी और ट्रांसमिशन मोड्स। आपके वहाँ पे चार पांच पेज का कंसेप्ट था, बट आपका मैं बहुत छोटा से दे दिया, तो मैं बस आपको समझा देता हूँ क्या चीज़ है, ठीक है, ओके। NETWORK टोपोलॉजी क्या है देखो, the term topology defines physical और logical arrangement of links in a network, या हम नोड्स बोल सकते हैं, अरेंजमेंट ऑफ नोड्स। आप सिर्फ ये एक ये डेफिनेशन पढ़ लो, A network topology is a geometric representation या pattern in which nodes on other links uh, are connected, ठीक है। होता क्या देखो, अभी मैं डायग्राम बनाता हूँ कुछ कुछ, जैसे मान लो सॉरी, हाँ, ये हमारा सेंट्रल डिवाइस है और मैं ऐसा कुछ बना रहा हूँ। ये सारे गोल गोल जो मैं बना रहा हूँ these are nodes, nodes as in ये कंप्यूटर भी कोई भी डिवाइस हो सकता है। तो मैंने मैंने इस तरीके से अपना NETWORK को अरेंज किया। तो this is basically a topology. Topology का मतलब क्या है? ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन या पैटर्न। वर्ड ध्यान रखना, ये दो keyword. What is topology? A network topology is the geometric representation या pattern in which nodes are connected uh, or other network via links. ये जो लाइन है ये हो गया लिंक्स, ठीक है, और ये जो गोल गोल मैंने बनाया है सब जगह, these are basically what? Nodes. Links मतलब वो कम्युनिकेशन चैनल वायर से कनेक्टेड है या वायरलेस है, ठीक है। और मान लो ये हो सकता है मेरा क्या है, server, main computer, these will be nodes. ये एक तरीका से मैंने अरेंज किया, ठीक है, तो ये टोपोलॉजी है। अच्छा, इस मैं मैं अलग तरीके से भी बना सकता हूँ। Let's say मैंने कुछ ऐसा कर दिया, मेरे सारे नोड्स ऐसे कनेक्टेड है, एक मेन वायर है और बाकी सारे ऐसे कनेक्टेड है, तो this is again a different kind of topology, ठीक है। मैंने कुछ ऐसा कर दिया सबको, सारे नेटवर्क्स आपस में ऐसे कनेक्टेड है, तो ये भी अलग से क्या हो गया, टोपोलॉजी। तो आयु मैं मैं क्यों बना रहा हूँ ये सब, I am just trying to explain you what is topology. Topology का मतलब है अरेंजमेंट, कैसे आप सारे नोड्स को अपने NETWORK में अरेंज करके रखते हो उसको हम बोलेंगे टोपोलॉजी, ठीक है। So topology is the geometric representation या पैटर्न, ठीक है। नाउ आपको क्या पढ़ना है, सम कॉमन टोपोलॉजीज क्या क्या है। तो हमारे पास चार टोपोलॉजी है, star topology, bus topology, ring और मैश, ठीक है। अब आ, हाँ, मैंने हालांकि कोशिश की थी यहाँ पे बनाने के लिए, ये स्टार टोपोलॉजी है, ये रिंग हो गया, ये बस हो गया, बट मैं आपको बेटर डायग्राम दिखाता हूँ, आप इसको नोट मत करो अभी। आपको मैं जो डायग्राम अभी दिखाऊंगा ना, आप उसको भले ही वीडियो पॉज करके अगर मन हो आपका, आप साइड में या पेज के एंड में या जहाँ पे भी आपको मन है आप उसका नोटिंग करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। Now what is star topology, मैं आपको एक काम करता हूँ, मेरे जो I T का जो नोट्स था ओल्ड कोर्स का, उस पर दिखा देता हूँ कि स्टार टोपोलॉजी क्या है। ये रहा, आप देखो, this is star topology. यहाँ पे ये सारे क्या है, these are our nodes, these are our nodes, और ये हमारा सेंट्रल एक सर्वर है या सेंट्रल डिवाइस है, इसको हम लोग बोलते हैं सर्वर। तो ये स्टार की तरह है, all the devices are connected to this central device, node one two three four and five. ये अगर अरेंजमेंट होगा तो इसको हम बोलेंगे स्टार टोपोलॉजी, ठीक है। स्टार टोपोलॉजी में there will always be one central server या डिवाइस, ठीक है। अब मुझे इसमें थोड़ा सा कंसेप्ट आप बताओ कि if node one wants to talk to node two, वो किसके थ्रू होगा? नोड वन डेटा किसको भेजेगा? सर्वर को, फिर सर्वर उसको किसको भेजेगा? नोड टू को। So all communications are going to happen through the central server. Nodes आपस में यहाँ डायरेक्टली बात नहीं कर सकते। ये बात समझ में आ गया? चलो ठीक है। अच्छा, नोड फाइव खराब हो गया, नोड फाइव खराब हो गया तो क्या पूरा NETWORK में कोई प्रॉब्लम आएगा? नहीं। नोड वन को थ्री से बात करना वो अभी भी कर सकेगा, क्योंकि नोड वन पहले मैसेज भेजेगा सर्वर को और सर्वर भेज देगा उसको थ्री को। तो my point here is कि even if one node fails the entire network is not going to come to a halt. क्यों? क्योंकि सारा communication is happening through the central server. ठीक है, अच्छा, लेकिन अगर सेंट्रल सर्वर खराब हो गया तो क्या आपका पूरा NETWORK चौपट हो जाएगा? बिल्कुल, क्योंकि अगर ये खराब हो गया ना मशीन तो वन टू से कम्युनिकेट कैसे करेगा, वन फाइव से कम्युनिकेट कैसे करेगा, तो entire network is going to come to a halt. ठीक है, बहुत ब्रीफ में ही बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आ, हाँ आ, हमारे बुक में एक एक लाइन आप देखो ना, ओल्ड कोर्स में तो पूरा कितना बड़ा बड़ा इसका पूरा कंसेप्ट था, स्टार का कितना सारा कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेजेस ये सब दिया हुआ है, बट अभी आपको इसको नहीं करना, अच्छा है ना आपके लिए तो आराम है। तो यहाँ देखो स्टार टोपोलॉजी में क्या लिखा हुआ है, star topology involves a central unit with number of terminals tied to it. क्या इसमें सेंट्रल यूनिट था मेरे डायग्राम में? बिल्कुल था। अब आप चाहो तो ऐसा ये डायग्राम कहीं पे बना लो, वीडियो को पॉज कर लेना और बना लेना, और यहाँ इसके पास लिख लेना कि ये हमारा सेंट्रल सर्वर है, और सब में लिख लेना कि बाकी हमारे क्या है नोड्स। ये नोट नोटिंग कर लो आप, पॉज करके प्लीज़ इसको कहीं नोट कर लो ताकि क्विक रिविजन आपका बाद में हो जाए। This is our central server. Clear है कंसेप्ट? चलो ठीक है, नेक्स्ट हम आ जाते हैं बस टोपोलॉजी। इसमें क्या देखो, in which single length of wire, single length of wire या केबल कनेक्ट सेवरल नोड्स। एक ही वायर रहेगा जिसमें काफ़ी सारे नोड्स कनेक्टेड है। अब आप डायग्राम देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। कहाँ गया इसका डायग्राम, ये रहा। वापस मैं कुछ कुछ लिख देता हूँ, नोड वन, नोड थ्री, ये टू हो गया, ये फोर हो गया, ये नोड फाइव। ठीक है, आप मुझे बताओ क्या यहाँ पे सेंट्रल सर्वर है? कोई सर्वर नहीं है, आपस में सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड है। ठीक है, लेकिन कनेक्टेड किससे सर? देखो एक मेन इंपॉर्टेंट वायर है, एक मेजर वायर है जिससे कनेक्टेड है। बात समझ में आती है? ठीक है, अच्छा आप मुझे बताओ यहाँ पे कि इस डायग्राम में नोड वन खराब हो जाता है, इस डायग्राम में नोड वन खराब हो जाता है तो क्या पूरा NETWORK खराब हो जाएगा? नहीं होगा, क्योंकि टू को फोर से बात करना है तो वो तो आराम से यहाँ से डेटा भेजेगा और बात कर लेगा। ठीक है, तो even if node one fails your entire network is not going to come to a halt. हाँ, लेकिन अगर इसमें ये मेन वायर जो है ये खराब हो गया तो आपका पूरा NETWORK चौपट हो जाएगा। ठीक है, तो स्टार NETWORK में याद है क्या था, स्टार में तो सेंट्रल जो हार्डवेयर है वो खराब होगा तब पूरा NETWORK गड़बड़ होगा। ठीक है, बट यहाँ पे ये मेन वायर अगर खराब होगा ना तो आपका NETWORK पूरा डिसरप्ट हो जाएगा। ठीक है, एक कंसेप्ट मैं इसमें और बताना चाहता हूं आपको। मान लो, एग्जाम्पल ध्यान से सुनना, हाँ, नोड वन जो है ना अभी वो बात करना चाह रहा है नोड फाइव से, तो उसने क्या किया, डेटा पैकेट भेजा। ये ग्रीन आपको दिख रहा है कलर, हाँ ये ग्रीन जो कलर है डेटा पैकेट गया, जा रहा है इधर, किसके लिए जा रहा है, फाइव के लिए, ठीक है। लेकिन meanwhile what has happened is, try and understand, four भी टू से कम्युनिकेट करना चाह रहा था, फोर भी किससे कम्युनिकेट करना चाह रहा था, टू से, तो फोर ने भी इधर से पैकेट भेज दिया, ये इस तरफ भेज दिया और वन जो भेज रहा था वो इस तरफ भेज दिया। Now what is going to happen, ये यहाँ मिले और ये पैकेट्स यहाँ पे मिला और there is going to be a big blast, इसको हम लोग बोलते हैं कोलिजन। मतलब एक डेटा इधर से आ रहा है और दूसरा डेटा इधर से ना, तो there is going to be collision, data दोनों में कोलिजन होगा एंड अल्टीमेटली क्या होगा ना, दोनों ही डेटा अपना डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंच पाएंगे, data will be lost basically. So now what is going to happen, collision जब हो गया ना तो ना वन का डेटा फाइव को मिला ना फोर का डेटा टू को। अब क्या होगा, अब दोनों जन वेट करेंगे। अब हो सकता है वापस से वन भेजा डेटा, फोर को मिलने के बाद वापस फोर क्या करेगा, टू को डेटा भेजेगा। तो मतलब पहले दोनों भेज दिए थे, कोलिजन हुआ, फिर उन लोग ने वेट किया, फिर वन ने फाइव को भेजा, फिर जब तक फोर वेट कर रहा था और फिर फोर ने टू को डेटा भेजा। तो this way थोड़ा सा NETWORK क्या हो जाएगा, स्लो, because सबको यहाँ वेट करना पड़ेगा। अगर दोनों तरफ से डायरेक्शन से डेटा आ गया ना तो डेटा क्या हो जाता है, कोलिजन। तो यहाँ पे ध्यान रखना, कोलिजन का चांसेस बस NETWORK में, बस टोपोलॉजी में सबसे ज़्यादा होता है। यहाँ लिखा हुआ नहीं है बट आप एक वर्ड याद रख ले, लिख लो यहाँ कोलिजन। मैं ये क्यों बता रहा हूँ, अभी आप रिंग जब पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। बस का ड्रॉबैक आप समझोगे ना तभी हम समझ पाएंगे कि रिंग टोपोलॉजी क्या है। तो बस में क्या ड्रॉबैक है कि कोलिजन का चांसेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब देखो रिंग टोपोलॉजी में हम आ जाते हैं। तो ring topology is in which nodes are connected in the form of ring या लूप, रिंग या लूप में कनेक्टेड होते हैं। तो आप इसका डायग्राम देखो और क्लियर हो जाएगा। याद रखना बस में कोलिजन था, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ही हम एक और टोपोलॉजी बनाए जिसको हम बोलते हैं रिंग टोपोलॉजी। कोलिजन का प्रॉब्लम था यहाँ, ठीक है। अब रिंग टोपोलॉजी का आप डायग्राम देखो, आ जाओ भाई कहाँ पे है, हाँ ये रहा। रिंग टोपोलॉजी में क्या आ रहा है देखो, वापस नोड्स है ये सारे हमारे nodes one two three four and five. क्या यहाँ कोई सेंट्रल कंप्यूटर है? नहीं है, ठीक है। What happens here is, जो बस टोपोलॉजी में कोलिजन हो रहा था ना, इधर से डेटा आया उधर से, उसको हम यहाँ सॉल्व करते हैं। यहाँ क्या होता है, data travels only in one direction, दोनों तरफ नहीं ट्रैवल करता। तो अब ध्यान से समझना, अगर नोड वन को नोड फाइव को भी डेटा कोई भेजना है ना, तो it is going to go only through this way.
समझ में आया? हालांकि वो शॉर्टकट ले सकता था ना, वो यहाँ से यहाँ पे भी तो डायरेक्ट भेज सकता था, बट नहीं होगा। इससे क्या होगा, the chances of collision is going to be very less. यहाँ रिंग टोपोलॉजी में data travels in one direction, जिससे क्या होगा, कोलिजन नहीं होगा, जो कि बस टोपोलॉजी में हो रहा था। बात समझ में आ गया, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या ड्रॉबैक है? आ, हाँ, इसमें ये ड्रॉबैक है कि अगर कंप्यूटर टू खराब हो गया ना, तो पहले डेटा वन से टू जाएगा, टू से थ्री, थ्री से फोर और फोर से फिर फाइव में। टू अगर खराब हो गया ना तो आगे डेटा आपका ट्रैवल ही नहीं कर पाएगा। ये इसका ड्रॉबैक है। जैसे सेंट्रल, हमने स्टार टोपोलॉजी में पढ़ा था ना कि सेंट्रल अगर सर्वर गया तो पूरा NETWORK गया, इसमें एक नोड गया तो पूरा NETWORK गया, तो ये इसका थोड़ा सा ड्रॉबैक है, ठीक है। लेकिन मैं फिर आपको बता रहा हूँ, मैं जो आपको बातें बोल रहा हूँ ना, मैं बहुत ब्रीफ में बता रहा हूँ, मैं बहुत डिटेल कंसेप्ट्स में नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि हमारे मॉड्यूल में एक एक लाइन दिया हुआ इंस्टीट्यूट के मटेरियल में, it is no point going into too much of details, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आप ध्यान रखना, मैंने आपको कोलिजन वर्ड क्यों लिखा है, क्योंकि ring topology in which nodes are connected in the form of ring या लूप। आप चाहो तो यहाँ नोट कर लो कि data travels only in one direction. Note कर लो प्लीज, मैं आपको नोट करा रहा हूँ, लिखो वहां पे कि date in case of ring topology, लिख लो, in case of ring topology data will travel only in one direction, data will travel only in one direction, hence the chances of hence there there is there will be no collision as such. ऐसे लिख लो, hence there will be no collision as such. Collision मतलब जो दो अलग अलग दिशाओं से डेटा आके भिड़ जाते हैं, वो अब नहीं होगा, ठीक है। चलो, और लास्ट में है मैश टोपोलॉजी। मैश टोपोलॉजी क्या देखो, mesh topology in which each node is connected by dedicated point to point link to every node. मतलब हर नोड एक दूसरे से आपस में कनेक्टेड है। कुछ समझ में नहीं आएगा जब तक आप इसका डायग्राम नहीं देखोगे। ये रहा हमारा mesh topology. Each node each node is connected to every other node in all possible ways. तो देखो नोड वन अगर टू से कम्युनिकेट करना चाहता है ऐसे भी कर सकता है, ये वायर खराब हो गया तो वो यहां से यहां पे भी कर सकता है, वो इधर से इधर से इधर भी कर सकता है। All possible routes are possible. तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ऑल्टरनेटिव्स हमारे पास अवेलेबल है। तो वी से NETWORK रिडंडेंसी बहुत ज़्यादा है। तो इन केस वन NETWORK एक में प्रॉब्लम भी आ गया ना वन और टू में, तो we have me other means ताकि टू तक मैसेज तो पहुंच ही जाए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कॉस्टली भी है। कॉस्टली क्यों है? देखो ना, इतने सारे वायर्स यूज हो रहे हैं कनेक्ट करने को, तो कॉस्टली होगा। सबसे ज़्यादा वायर्स भी तो यहीं यूज़ हो रहे हैं। अच्छा, लेकिन ये सबसे ज़्यादा हम बोल सकते हैं कि ये सबसे ज़्यादा सिक्योर्ड भी है।
सर एक जगह वायर टूट गया तो भी वन और टू आपस में कनेक्टेड रहेगा। तो ये कॉस्टली है, ये सब ना हाई सिक्योरिटी एरियाज में यूज़ होता है, मिलिट्री वाले, डिफेंस वाले, आप उन लोग को आपस में बातचीत करना है तो they can not tolerate any kind of down time in their network. वो कभी भी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे कि उनका NETWORK खराब हो गया। That is why they have so much of backup, they they have so many redundant connections. एक खराब भी हो गया तो दूसरा काम करेगा। ये डायग्राम देखो बहुत डेंजर है, वापस मैं बोल रहा हूँ पॉज करके नोट कर लेना, ड्राइंग कर लो। अब देखो ये लाइन पढ़ो, each node is connected by dedicated point to point to every node. Directly each node is connected to directly every node. ये कंसेप्ट है मैश NETWORK का, ठीक है, मैश टोपोलॉजी। तो हमारा टोपोलॉजी का कंसेप्ट खत्म। बहुत मैं ब्रीफ में बताया हूँ, ऑप्शन नहीं है, डिटेल में जाऊंगा अननेसेसरी टाइम लगेगा, कोई मतलब नहीं है। तो इसीलिए जितना मैंने आपको बताया I think it is it is going to suffice. फिर मैं बोल रहा हूँ what is network topology, इस पर शॉर्ट नोट तीन या चार मार्क का भी क्वेश्चन आ सकता है कि what is network topology और बाकी टोपोलॉजीज के बारे में बताओ। तो टोपोलॉजी वर्ड ध्यान रखना, कीवर्ड ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन या अरेंजमेंट ऑफ नोड्स, बस ये वर्ड ध्यान रखना। चार टाइप के टोपोलॉजी बताए, स्टार, बस, रिंग और mesh. And I am I believe आपने उस सब का डायग्राम कहीं नोट कर लिया हो, वो डायग्राम से आपको रिवीजन करने में बाद में प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। चलो ये NETWORK टोपोलॉजी इंपॉर्टेंट है और नेक्स्ट ट्रांसमिशन मोड्स भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ट्रांसमिशन मोड का मतलब ये काफ़ी सिंपल है, it determines flow of direction of data. Main काम क्या है ट्रांसमिशन मोड का, फ्लो ऑफ डेटा नहीं, flow of direction of data, किस तरफ डेटा ट्रैवल कर रहा है। मैं समझाता हूँ, काफ़ी ईजी है। It determines the flow of direction of data from one system to another system in a communication network. There are three types transmission modes: simplex, half duplex and full duplex, या हम duplex भी बोल सकते हैं इसको, या duplay भी बोलते हैं। So it determines the flow of direction of data. What is transmission mode? Flow of direction बताता है, ठीक है, from one system to another. अब पहले भी इसका भी मैं आपको कुछ डायग्राम दिखाता हूँ और उससे हम इसको पढ़ लेते हैं। देखो ये आप डायग्राम देखो, तीन मोड्स हमें पढ़ना है। मैंने आपको क्या बोला, what is transmission mode, direction of flow of data, ठीक है। अब ये देखो हमारा एक मेन कंप्यूटर है और ये मॉनिटर है या कुछ भी है। Obviously data is going to travel in only one direction here, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं सिंप्लेक्स। सिंप्लेक्स मतलब डेटा सिर्फ और सिर्फ एक ही डायरेक्शन में ट्रैवल करता है, ठीक है। एक खैर छोड़ो ये डायग्राम छोड़ो, मैं आपको ऐसे ही समझाता हूँ। सिर्फ एक ही जगह एक ही डायरेक्शन में ट्रैवल करता है। बेस्ट एग्जाम्पल बताया क्या है, आप सपोज टीवी देख रहे हो या आप अपना कार ड्राइव कर रहे हो, रेडियो ऑन किया, बहुत ही गंदा गाना आ रहा है सारे चैनल्स में, आप अपना गुस्सा कितना ही चिल्ला लो रेडियो वाले पे, वो वहाँ तक बात पहुँचेंगी नहीं, क्योंकि सिग्नल सिर्फ एक ही डायरेक्शन में आ रहा है, रेडियो स्टेशन से तुम्हारे रेडियो तक आ रहा है, तो जो आ रहा है वो तुमको सुनना ही पड़ेगा। So flow of data is only in one direction from the radio station to your radio system. This is an example of simplex. तो सिंप्लेक्स क्या देखो, in this mode data is transmitted in one direction only from the transmitter to the receiver. मैंने रेडियो का एग्जाम्पल दिया, टीवी चैनल का एग्जाम्पल ले लो, टीवी पे जो आ रहा है वो आपको देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो good example would be your keyboard to your C P U.
हाँ, हम कीबोर्ड से इंस्ट्रक्शन देते हैं, क्या सी पी यू से कोई इंस्ट्रक्शन कीबोर्ड पे आता है क्या? नहीं आता ना। तो सी पी यू से ही कीबोर्ड से ही सी पी यू में डेटा जाता है या इंस्ट्रक्शन जाता है, तो वन वे फ्लो हो रहा है, ठीक है। रेडियो स्टेशन देख लो, broadcasting of by T V channel, तो ये सिंप्लेक्स का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। फ्लो ऑफ डेटा क्या है sir? Only in one direction, clear है। Now let us come to half duplex. Half duplex क्या है? ध्यान रखना, दोनों तरफ डायरेक्शन में डेटा ट्रैवल करेगा। सिंप्लेक्स में एक ही तरफ था, हाफ ड्यूप्ले में दोनों तरफ करेगा, but only one at a time. अगर मैं डेटा भेज रहा हूं तो मैं उसी टाइम रिसीव नहीं कर सकता, जब डेटा तुमको मिल गया तब तुम वहां से मेरे को डेटा भेजो। जैसे वॉकी टॉकी देखा ना, पुलिस और इन लोग सब बात करते हैं, जब एक जन बोल रहा है ना तो दूसरा उस टाइम सिर्फ सुन सकता है, ठीक है। तो ये बेस्ट एग्जाम्पल है। फिर सामने वाला सुन, जब मेरा बोलना हो गया वॉकी टॉकी में, I say over and out, कुछ ऐसा देखा ना मूवीज ये सब में, फिर सामने वाला अपना वॉकी टॉकी हैंडसेट उठा के कुछ बोलेगा, फिर वो बोलेगा ओवर एंड आउट, ताकि इस कम्युनिकेटिंग की मेरा बोलना हो गया अब तुम बोलो। तो ट्रैवल तो दोनों तरफ कर रहा है डेटा, डायरेक्शन फ्लो दोनों तरफ है, बट क्या ध्यान रखना है, only one at a time. Point देखो, it allows data can be transmitted in both the directions. मतलब अगर ए और हाँ बी के बीच में मैं बात करूँ, uh, ये लाइन है, तो इधर भी डेटा ट्रैवल करेगा और इधर भी करेगा, but only one at a time, ठीक है। Example walkie talkie. और फुल डुप्ले या सिर्फ डुप्ले का मतलब है it can simultaneously, दोनों तरफ है इसमें लेकिन दोनों साथ में बात कर सकते हैं, transmission will happen simultaneously. Point देखो, हाँ लिखा हुआ है it can simultaneously transmit data and receive data between two stations. Example mobile phone. आप अपने दोस्त को फोन करके उस पर जितना चाहे चिल्ला सकते हो और सामने वाला भी आप पे जितना चाहे भड़क सकता है, दोनों एक दूसरे को एक बार में चिल्ला सकते हो, गाली दे सकते हो आप लोग। तो ये हो गया डुप्ले, मोबाइल फोन एग्जाम्पल है। जैसे मैं बोलता हूँ आपका mobile phone totally full duplex पे ही काम करता है। कैसे? जब आप चैटिंग कर रहे हो तो आप व्हाट्सएप में चैट करते हो तो क्या डेटा अपलोड जा भी रहा है और आपका फ्रेंड का डेटा आ भी तो रहा है, तो जाना और आना दोनों एक बार में हो रहा है, तो this is example of duplex, ठीक है। फुल डुप्ले भी बोलते हैं इसको, डुप्लेक्स बोल दो या इसको हम लोग फुल डुप्लेक्स भी बोलते हैं। तो तीन टाइप के ट्रांसमिशन मोड्स हो गए, simplex, half duplex and duplex, ठीक है। और ये क्या डिटरमाइन करता है sir? Flow of direction. Clear है? ओके, मैंने अभी आपको दो कंसेप्ट फटाफट से पढ़ाए, टोपोलॉजी और transmission mode. Topology is arrangement, geometric representation of the nodes, और ट्रांसमिशन मोड्स क्या है? Flow of direction of data. तो टोपोलॉजी चार टाइप के थे और ट्रांसमिशन मोड तीन टाइप के, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स, आप फुल डुप्लेक्स भी लिख सकते हो या फिर सिर्फ डुप्लेक्स भी लिख सकते हो, ठीक है। चलो डन। अब छोटे छोटे कुछ कुछ पॉइंट्स है, फटाफट से हम देख लेते हैं इसको। ओके, प्रोटोकॉल्स, नेक्स्ट जो पॉइंट हमें देखना है वो है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल क्या है sir? Protocols are rules.
Establish to govern the way the data are transmitted in a computer network. कैसे डेटा ट्रैवल करता है, क्या रूल्स, वो है प्रोटोकॉल। डेटा किस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहा है वो हो गया ट्रांसमिशन मोड। डेटा ट्रैवल कैसे करेगा, the way the data transmitted in a computer network, ये हो गए रूल्स। अब देखो बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताता हूँ। मान लो एक आ, मेरा लैन है, आ, मैंने ऑफिस में बनाया, और एक आपका लैन है, और हम लोग चाहते हैं कि कम्युनिकेट करें। तो अगर हम लोग दोनों डिफरेंट डिफरेंट भाषाओं में बात करेंगे तो कम्युनिकेशन करना तो पॉसिबल ही नहीं होगा। तो कुछ कुछ स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं कि अगर आप ये स्टैंडर्ड से आपका लैन बनाए हो और मैं भी एक स्टैंडर्ड फॉलो करके लैन बनाऊँ तो ये दोनों आपस में बात भी कर सकेंगे, ठीक है। तो प्रोटोकॉल्स क्या है, वो स्टैंडर्ड्स जिसके कारण दो NETWORK आपस में बात कर सकते हैं। अगर सब अपने अपने तरीके से NETWORK बना लिए ना तो सब अपना अपना स्टैंडर्ड्स यूज करें, as such there is no standard basically, तो communication between the network is going to be very difficult, hence protocols are developed, ठीक है। So different protocols can not talk to each other, hence standard protocols have been structured to resolve the problem. जैसे एग्जाम्पल, इंटरनेट पे कोई भी चीज बातचीत होती है वो ये प्रोटोकॉल से होता है, आपने बचपन में पढ़ा भी होगा, in fact you should note it. T C P I P, T C P मतलब transmission control protocol oblique internet protocol, ठीक है। ऐसे ही और बहुत सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं, O S I model etcetera, मैं डिटेल में फिर नहीं जा रहा। कीवर्ड क्या ध्यान रख लेना, रूल्स, M C Q के लिए आ सकता है, dash are the rules that establish to govern the way the data is transmitted in a computer network, तो आपको वर्ड लिखना है प्रोटोकॉल, ठीक है। चलिए ये सब शॉर्ट नोट के लिए फटाफट हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है डोमेन नेम। क्या है डोमेन नेम? कई बार आपने पढ़ा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अब जैसे, हाँ मैं यहाँ पे एक डोमेन नेम होता क्या देख लो, it is a user friendly name for a website या device on the internet. Okay, now please try and understand what happens, how how things actually work. Let's say ये आपका लैपटॉप है, ठीक है, और आप इसमें ब्राउजर में जाके, वेब ब्राउजर में जाके you type W W W dot EduLounge dot in, ठीक है। Please try and understand. तो क्या होगा, ये जो वेबसाइट है ना, ये मेरा वेबसाइट कहीं ना कहीं कोई ना कोई कंप्यूटर में रिसाइड कर रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं वेब सर्वर। वेबसाइट कहीं ना कहीं स्टोर होगा तभी तो दुनिया में कहीं से भी लोग एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कंप्यूटर है, ठीक है। अब इस कंप्यूटर का क्या होगा, ये कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्टेड होगा ही ना, तभी तो पूरे दुनिया के लोग EduLounge डॉट इन को एक्सेस कर पाएंगे। इस कंप्यूटर का क्या होगा, I P address, ठीक है। Now try and understand, अगर मैं अपना वेबसाइट को ऐसे प्रमोट करता one nine two dot one six eight dot two two dot one five, आप इसमें विजिट करिए एंड बाय my classes, तो आपको ये नंबर कितना याद रहता। फ्लिपकार्ट अगर प्रमोट करता, हमारे यहाँ अभी बिग बास्केट डिस्काउंट चल रहा है, हमारे यहाँ ये डिस्काउंट चल रहा है, visit two two one dot one one six dot five five dot three three eight, तो आपको कितना याद रहता है ये नंबर? पॉसिबल ही नहीं है। आप कितने का I P address याद कर सकते हो? तो ये जो डोमेन नेम है ना, ये क्या है, एक यूजर फ्रेंडली नेम है किसी भी वेबसाइट ये सब का, ठीक है। What happens is, आप आप ब्राउजर में W W W edulounge dot in लिखोगे, W W W dot Amazon dot com आप लिखोगे, लेकिन होता क्या है, ये ये ब्राउजर, ये नाम ना एक, जैसे आप एंटर करोगे, सॉरी मेरा सीरीज शुरू हो गया, ओके हाँ, W W W edulounge dot in आप जैसे ही लिखोगे ना, what is going to happen is, computer edulounge dot in नहीं समझता, एक सिस्टम को आप कनेक्ट करोगे, एक डायरेक्टरी को कनेक्ट करोगे जिसको हम लोग बोलते हैं डी एन एस, वहां पे लिखा हुआ रहेगा कि एडुलाउंज का I P address ये है, और फिर अल्टीमेटली आपको इस I P address से कनेक्ट कर दिया जाएगा। तो बेसिकली ये एडुलाउंज डॉट इन ना कंप्यूटर को समझने के लिए नहीं है, ये हमारे लिए यूजर फ्रेंडली नाम बनाया हुआ है, वरना तो आपको I P address याद कराते रह जाओ, कितना वेबसाइट का आप I P याद रखोगे। तो what happens is, the moment I type a name of a particular website and press enter, मेरा इंटरनेट एक डोमेन नेम सर्वर को कनेक्ट हो जाता है, डी एन एस, ठीक है। और वो डायरेक्टरी है, वो क्या डायरेक्टरी है, उसमें सबका I P address लिखा हुआ है, जैसे एडुलाउंज डॉट कॉम का I P address वहां लिखा हुआ रहेगा, फिर वो I P address वहां से ढूंढ के आपको उस I P address पे कनेक्ट कर देता है। अरे डायरेक्टरी समझते हो ना, जहाँ पे नाम फोन नंबर रहता है, तो वैसे ही यहाँ पे एडुलाउंज और उसका I P address रहेगा। तो जैसे ही I P address इसको पता चला, ये उस I P address में आपको कनेक्ट कर देगा। So what is domain name? User friendly name for a website, बस इतना ध्यान रखना। और a domain name comprises of identification names like entity का नाम या वेबसाइट एक्सेट्रा, और साथ में आप dot com dot O R G etcetera लगाते हो। तो इसको मैंने ब्रेक किया हुआ है, देखो एक यहाँ डोमेन का नाम लिखा हुआ है tiny dining dancing horse dot com, तो उसके आगे एच टी टी पी लगा हुआ है। तो H T T P is a protocol, अभी पढ़ा ना, एच टी टी पी मतलब हो गया hyper text transfer protocol. W W W जो हम लिखते हैं वर्ल्ड वाइड वेब, इसको बोला जाता है सब डोमेन। मेन जो है एडुलाउंज या टाइनी डाइनिंग डांसिंग हॉर्स, इसको हम बोलते हैं डोमेन नेम, और ये डॉट कॉम या डॉट इन या डॉट ओ आर जी, ये सब हो गया टॉप लेवल डोमेन, ठीक है। तो this is how a domain looks like, ठीक है। लेकिन मैंने आपको क्या बोला, जैसे ही तुम W W W dot edulounge dot in type करोगे, क्या होगा, you will be your you will be connected to some D N S, domain name system. तो डी एन एस होता क्या है, it acts as the directory on the internet. Keyword क्या ध्यान रखना है, लिख लो, ये इसका मेन काम क्या है, this is a directory on the internet. When a request to access a device with a domain name is given, a D N S server is required. मैंने बोला ना आपको, जैसे ही तुम वेबसाइट edulounge डॉट इन लिखोगे, आप किससे कनेक्ट हो जाओगे, डी एन एस सर्वर से। फिर वो सर्वर आपको किससे कनेक्ट कर देगा, वो सर्वर बताएगा कि आईपी एड्रेस ये है, और आप उस प्रॉपर वेबसाइट से कनेक्ट हो जाओगे, उस सर्वर से आप कनेक्ट हो जाओगे जहाँ पे वेबसाइट होस्टेड है, जहाँ वेबसाइट मेरा पड़ा हुआ है। अरे मैं वेबसाइट बना के अपने कंप्यूटर में रखूंगा तो तुम थोड़ी एक्सेस कर पाओगे, मुझे अपना वेबसाइट भी कोई ना कोई सर्वर में रखना पड़ता है, तभी तो वो गो डैडी ये सब का ऐड आता है ना, उन लोग आपको वेबसाइट रखने ही तो देते हैं, इसको बोलते हैं वेब होस्टिंग, ठीक है। सो क्या होता है देखो, when a request to access a device with a domain name is given, a D N S server is required. अब ये D N S क्या करता है, बहुत important line, it returns the I P address of the device's request allowing for proper routing. तो ये हमें EduLounge डॉट कॉम का प्रॉपर I P address बता देगा ताकि हमारा कंप्यूटर इससे कनेक्ट हो जाए, ठीक है। आप अच्छा सर अगर मुझे आईपी एड्रेस पता है तो हाँ, तो आप EduLounge डॉट इन नहीं लिख के वो आईपी एड्रेस लिखो ना, तो भी आप इससे कनेक्ट हो जाओगे डायरेक्ट। बट आप कितने वेबसाइट्स का आईपी एड्रेस नाम याद रख पाओगे ना, तो इसीलिए हमारे पास डोमेन नेम है, वो क्या है, यूज़र फ्रेंडली नेम, ठीक है। चलो ओके, अब कुछ कुछ चीज़ें हैं। वाईफाई क्या है, प्लीज़ ये आप खुद पढ़ लेना। वाईफाई आपको सबको पता है, कोई इतना काम का नहीं है, हाँ आप पढ़ लेना इसको, शॉर्ट नोट आ सकता है, इसमें समझाने का कुछ नहीं है, आप सब लोग यूज़ करते हो। वॉइप पे आ जाओ नेक्स्ट। वॉइप का मतलब है voice over internet protocol. Voice over internet आज के दिन देखो काफ़ी सिंपल कंसेप्ट है। आप लोग व्हाट्सएप कॉलिंग ये सब करते हो। जब हम व्हाट्सएप कॉलिंग करते हैं, जब हम स्काइप में किसी से बात करते हैं, तो हमारा ऑब्वियसली फ़ोन का बिल तो नहीं आता ना। So what happens is try and understand, WhatsApp call करने के लिए क्या आपको इंटरनेट से कनेक्टेड होना पड़ेगा? बिल्कुल। होता क्या है, हमारी आवाज़ को वो कन्वर्ट कर देता है in the form of packets, और वो पैकेट को इंटरनेट के थ्रू जिससे आप बात कर रहे हो वहाँ भेज देता है, और वापस हमारा वो पैकेट वहाँ जब खुलता है तो हमारा वॉइस में उसको आवाज़ सुनाई देता है। तो उसके कारण आपका फ़ोन का बिल नहीं आता, सिर्फ इंटरनेट का डेटा पैक आपका क्या होता है, कंज्यूम होता रहता है। तो this is the concept of voice, V O I P, sorry VoIP का मतलब क्या है, वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल। आपका वॉइस किसके थ्रू ओवर जा रहा है, इंटरनेट पे, ठीक है। So voice over internet protocol is a protocol that enables sounds to be converted to a digital format. मैं जो भी बोल रहा हूं ना वो पहले कन्वर्ट होगा किसमें, डिजिटल फॉर्मेट में, पैकेट्स बनेगा for transmission over the internet and then recreated at the other end. Recipient के वहां पे पैकेट खुल के वापस उसी आवाज में आपको सुनाई देगा, ठीक है। So by using many existing technologies and software, voice communication over the internet is now available to anyone with a browser. तो Skype हो गया, Google Hangouts, WhatsApp calls, ये सब हो गया, ठीक है। मेन लाइन यहाँ क्या ध्यान रखना है, एक तो full form voice over internet protocol ध्यान रखना, it enables आपकी आवाज़ को ये किस में कन्वर्ट कर देता है, एक डिजिटल फॉर्मेट में। फिर सामने वाले रेसिपिएंट को भेज देगा, भेजने के बाद उसके उसके डिवाइस में वापस से रिक्रिएट करेगा, वही वॉइस में उसको आवाज़ सुनाई देगी, ठीक है। तो वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल। चलो रूटिंग का मतलब बहुत सिंपल, रूटिंग अभी अपन ने पढ़ा, ROUTER रूट करता है, मतलब सही डायरेक्शन में पैकेट्स को, डेटा को भेजना is known as routing. क्या ब्रिज भी रूटिंग करता है, SWITCH भी करता है, सब करता है, ठीक है। राउटिंग बोल लो या कोई लोग रूटिंग बोलते हैं, रूट करना मतलब जगह पे भेज देना, ठीक है। So it refers to a process on deciding, refers to the process of deciding on how to communicate the data from source to destination. कहीं पे भी कोई भी NETWORK हो सकता है, सोर्स से डेस्टिनेशन पे पैकेट को कैसे भेजना है तो वो रूटिंग है, ठीक है। बैंडविड्थ हमने कर लिया। रेजिलेंस का मतलब होता है NETWORK में डेटा इधर से उधर जा रहा है ना, कुछ भी खराबी हो गया तो ability of the network to recover itself. तो पॉइंट देखो, it refers to the ability of a network to recover from any kind of error like connection failure, loss of data. इधर से उधर बात कर रहे थे, कुछ भी गड़बड़ हो गया तो ability of the network to recover itself, वो हम बोलेंगे रेजिलेंस, ठीक है। और कंटेंशन है, it refers to a situation that arises. अभी आपको कोलिजन बताया था ना, कोलिजन किसमें बताया था मैंने, बस टोपोलॉजी में, जब इधर से डेटा आ रहा है और इधर से भी आपस में क्या हो जाते हैं, कोलाइड। तो कोलिजन वही कंसेप्ट है। It refers to a situation that arises when when there is conflict of some common resource in a network. Common resource bus में क्या था, वो wire was the common resource. ये लैपटॉप इस लैपटॉप से बात करना चाह रहा था और बीच में ये दोनों भी आपस में बात करने लगे, so wire was the common resource. तो इसके लिए वो झगड़ रहे थे, इधर से भी डेटा आ गया, इधर से भी, और क्या हो गया, कोलिजन, ठीक है। तो for example a network contention would arise when two or more computer system to try to communicate at the same time. इधर से भी डेटा आ गया, उधर से भी, तो क्या हो गया, collision. So when there is conflict. बहुत कम चांस है ये सब आने का, जितना ब्रीफ में मैंने आपको बताया बहुत है। काफ़ी सारे हमने NETWORK के कंसेप्ट्स पढ़ लिए मैंने, फिर मैं आपको बोल रहा हूँ ये शॉर्ट नोट और ये सब के लिए आ सकता है, MCQs के लिए आ सकता है, तो keep the concepts in your head very clear, ठीक है। सो uh, हमारा चैप्टर थ्री ये कंप्लीट हुआ। Finally we are done with all the three all the five components of information system. आप ये पीछे सारे क्वेश्चंस देख लीजिएगा, इजीली uh, आपसे सॉल्व हो जाएंगे, सारे क्वेश्चंस हमारा कवर हो गया है। What is information system, discuss its components, पांच कंपोनेंट्स ब्रीफ में दिया हुआ है। What is C B I S, discuss its characteristics, पांच कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ा था, pre determined objective, sub system concept, inter related, interaction और इंटीग्रेटेड, ठीक है। Discuss define the term input device, बहुत सिंपल। और फिर चार टाइप के इनपुट डिवाइसेस मैंने आपको बताए थे, text based, image based, voice based और position based. Write short notes on register, internal memory है, सी पी यू के विद इन ही होता है, चार टाइप के रजिस्टर्स लिख दो, accumulators, address register, storage register और miscellaneous register. Differentiate between RAM and ROM, दोनों ही प्राइमरी मेमोरी है, एक रीड ओनली मेमोरी है, ROM is read only memory, RAM में रीड और राइट आप दोनों कर सकते हो। रोम मैन्युफैक्चरर डाल के देता है, रैम हमारा सेकेंडरी स्टोरेज से डेटा उठा के देता है, एक वॉलेटाइल एक नॉन वॉलेटाइल आप लिख सकते हो। Distinguish between cache memory and virtual memory, ये दोनों हमने पढ़ा है, बट देखो इन दोनों में एज सच कोई One to one difference नहीं है, तो I would suggest write in paragraphs. जब भी कोई डिफरेंस का क्वेश्चन आता है ना और वन टू वन डिफरेंस नहीं होता तो कैश मेमोरी लिखो, whereas virtual memory is this. आप टेबल बनाने चल जाओगे ना तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। Briefly discuss the different types of application software. हमने शायद seven types of application software पढ़ा था। Application suite, enterprise software, enterprise infrastructure software हमने पढ़ा था, फिर information worker software, content access, media development software, educational software, ठीक है। Activities executed by operating system, आठ एक्टिविटीज पढ़ा था, आप देख लेना। मेजर एडवांटेज डिसएडवांटेजेस ऑफ, आठ हमने एडवांटेज, दो डिसएडवांटेज पढ़ा था। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पे short note. So we are done with all the question guys. And information system concept का, इंफॉर्मेशन सिस्टम कंपोनेंट्स का हमारा कंसेप्ट यहीं पे खत्म होता है।